Alright guys, this is the 7kMaster. Today मैं बात कर रहा हूँ Hideo Kojima की 1994 की गेम policenauts के बारे में। मेटल गियर सागा में policenauts के बहुत प्रमोशन एंड क्रॉसओवर दिखते हैं, जिससे finally I decided to look at its story. And मैं जानता हूँ कि ये वीडियो बहुत लोगों की ओनली इंट्रोडक्शन होगी विद policenauts, सो इसीलिए मैं इस वीडियो को लंबा रख रहा हूँ एंड पूरी स्टोरी वैसे ही कवर करूंगा जैसे गेम हमें बताती है। एंड इसी के साथ now let's start.
とっても面白い作品です。ぜひ楽しんでみてください。
साल 2010 में मैनकाइंड अपनी first space colony named Beyond Coast इस पे वर्क खत्म कर उसे स्पेस में लॉन्च कर देते हैं। एंड तीन साल बाद बियॉन्ड इमिग्रेशन के लिए रेडी है, बट उससे पहले वर्ल्ड के पांच सबसे इलीट पुलिस ऑफिसर को सिलेक्ट किया जाता है जिन्हें एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग दे उन्हें बियॉन्ड कोस्ट में initially law and security maintain करने की जिम्मेदारी मिलती है। इन लोगों में है Gates Becker from Scotland Yard, from Tokyo Metropolitan Police Joseph Sadaoki Tokugawa, from American NYPD Salvatore Toscanini, and last two are from Los Angeles Police Ed Brown and हमारा protagonist Jonathan Ingram. And yes, both Ed and Jonathan best friends हैं। एंड ये पांचों Astronauts जिनके पास पुलिस अथॉरिटी थी, इसी से इन्हें policenauts का नाम मिलता है। लेकिन इन policenauts की एक स्पेस वॉक के दौरान किसी ने जोनाथन के EMPS suit को सैबोटाज कर दिया। एंड एज जोनाथन बियॉन्ड में वापस आ रहा था तो ये सूट आउट ऑफ कंट्रोल जा जोनाथन स्पेस में गुम हो जाता है। बट थैंकफुली इस सूट में एक क्रायोपोड सेफ्टी मैकेनिक था जिससे जोनाथन क्रायोस्लीप में पहुंच वो जिंदा रहता है। बट ये pod rest of the world को 25 साल बाद मिलता है। एंड जोनाथन को ये स्लीप से उठाते जोनाथन कोल्ड स्लीप के कारण वो इन 25 सालों में एज नहीं हुआ और वो अभी भी यंग ही दिखता है। लेकिन जोनाथन के अराउंड की लाइफ मूव ऑन कर चुकी थी, इंक्लूडिंग his wife Lorraine, जिसने भी जोनाथन को डेड समझ दूसरी शादी कर ली ऑन बियॉन्ड। सो जोनाथन अपनी सारी बुरी यादों को पीछे छोड़ने के लिए अब वो बियॉन्ड पर नहीं जाएगा एंड अर्थ को अब होम कहते हैं। एंड जोनाथन होम में ही ओल्ड एलए सिटी में एक प्राइवेट निगोशिएटर बन वो child kidnappers and human traffickers में निगोशिएट एंड भागे हुए क्रिमिनल्स को ट्रैक करता है। एंड जोनाथन के क्रायोस्लीप से उठने के तीन साल बाद अब ईयर है 2040। जोनाथन को एक न्यू क्लाइंट की कॉल आती है जो बियॉन्ड से उसके पास आ रहा था। And in the mean time हम उसके डेस्क से जोनाथन की सारी लाइफ की इन्फो ले सकते हैं, जिसमें मेन है कि Jonathan and Ed best friends हैं एंड जोनाथन की एक्स वाइफ लोरेन एक नीसाई यानी जापानीज अमेरिकन है।
और जोनाथन की अपनी स्लीप से उठने के बाद जब उसे पता लगा कि उसकी ex wife and new husband की एक डॉटर भी है तो उसने अपनी एक्स वाइफ को दोबारा कांटेक्ट नहीं किया। ऑल्सो लास्ट केस जिस पे जोनाथन वर्क कर रहा था, उसकी निगोशिएशन फेल होने पे जोनाथन समझ जाता है कि वो बच्चे को अभी तक मार दिया होगा एंड उसके ऑर्गन्स को हाईएस्ट बिडर को बेच दिया जाएगा। And sorry kid is all Jonathan could say. यही क्लाइंट के शॉप पे आते ये क्लाइंट जोनाथन की वाइफ लोरेन थी, जो बियॉन्ड से होम पर स्पेशली जोनाथन की हेल्प मांगने आई। एंड ये जोनाथन की स्लीप से उठने के बाद लोरेन से पहली मुलाकात थी। एंड लोरेन यहाँ अब 55 एज में पहुंच चुकी थी, बट जोनाथन अभी भी 30 इयर्स जैसा ही था। एंड दोनों इतने सालों का कैचअप कर जोनाथन को लोरेन की बेटी का नाम केरन पता लगता है, जो कि बियॉन्ड में न्यूज एंकर है। लेकिन लोरेन बताती है कि उसके हस्बैंड केंजो होजो, जो कि तीन हफ्तों से मिसिंग है, एंड बियॉन्ड की पुलिस एंड उसकी कंपनी भी लोरेन की हेल्प नहीं कर रहे। एंड होजो यहाँ टोकुगावा फार्मास्यूटिकल्स में एक फार्मा इंजीनियर था और तीन हफ्ते पहले ही होजो ने लोरेन को कुछ आइटम्स दिए इन केस वो ऐसे ही मिसिंग हो जाए। सो ये आइटम्स थे चार टोकुगावा फार्मा कैप्सूल्स, एक आधा leaf and a word named Plato. Jonathan कहता है कि are you sure it's not Pluto, but word Plato ही था। एंड यहाँ आप अपनी एक्स वाइफ के हस्बैंड को ढूंढने का केस लेना है या नहीं ये डिसाइड कर सकते हैं, बट रिगार्डलेस वो ये क्लूज होजो की फोटो ये जोनाथन को दे जाएगी। बट लोरेन के यहाँ से जाते ही जोनाथन अपनी शॉप से देखता है कि लोरेन की कार के पास फुट मार्क्स थे एंड एक हेलमेट पहने बंदा यहाँ से भाग रहा था। एंड इससे पहले जोनाथन अपनी एक्स वाइफ को बचा पाता, लोरेन की कार ब्लास्ट हो जाती है। जोनाथन नीचे जा इस हेलमेट मैन से लड़ता है, बट जोनाथन की बरेटा 92 की बुलेट्स इस बंदे को ज्यादा डैमेज नहीं कर पाती और इसका पीछा करते जोनाथन ये बंदा रेड ब्लड की जगह व्हाइट ब्लड यूज कर रहा है ये देखता है। एंड ये बंदा एक बाइक से जोनाथन से बच के भागने में कामयाब रहा। एंड जोनाथन वापस लोरेन के पास पहुंच लोरेन देखती है कि जोनाथन ने अब भी उसके द्वारा दी घड़ी ये पहनी हुई थी, बट लोरेन यहाँ मरने से पहले वो जोनाथन से प्रॉमिस ले जाती है कि वो उसकी बेटी केरन का ध्यान रखे एंड उसे कुछ ना होने दे, एस केरन बहुत बीमार थी और यही कहकर लोरेन मर जाती है। एंड जोनाथन अपनी एक्स वाइफ को वो ये केस सॉल्व करके ही रहेगा ये प्रॉमिस करता है। एंड दस जोनाथन अगली ही स्पेस फ्लाइट से बियॉन्ड में जाता है। इस फ्लाइट में जोनाथन को एक पर्पल हेयर बंदा मिलता है जो अपना नाम टोनी रेडवुड बताता है। एंड ये बंदा जोनाथन के साथ बहुत फ्रेंडली था। एंड अब यहाँ स्पेस में लोगों के रहने से लोगों को अब टेरेस्ट्रियल, एम्फीबियन एंड फ्रोजनर्स में डिवाइड किया गया है। सो टेरेस्ट्रियल्स ऑब्वियसली जो अर्थ से हों बट जिन्हें स्पेस की इतनी एक्सपर्टीज नहीं है। Then amphibian जो Astronauts हों या जिन्हें हाई ग्रेविटी को अडॉप्ट करने में ज़्यादा दिक्कत ना हो, लाइक जोनाथन एक एम्फीबियन है।
Then फ्रोजनर्स, ये एक न्यू टाइप ऑफ ह्यूमंस हैं जो कि आर्टिफिशियली फर्टिलाइज्ड एग से बनते हैं एंड इन एग्स को सरोगेट मदर्स के थ्रू डिलीवर किया जाता है एंड ऐसे ह्यूमन स्पेस से ज़्यादा कंपैटिबल होते हैं compare to normal. And frozeners यहाँ एडवांस्ड आर्टिफिशियल ब्लड भी यूज़ कर सकते हैं जो कि नॉर्मल ह्यूमन के कंपैटिबल ना हो एंड इनकी ऑर्गन ट्रांसप्लांट की कंपैटिबिलिटी भी बहुत हाई रहती है। एंड यस, ये टोनी रेडवुड भी एक फ्रोजनर है जो हमें ये सब बताता है। Now space में जोनाथन को एस होती है which stands for space adaptation syndrome, जो कि जीरो ग्रेविटी को अडेप्ट करने के दौरान ह्यूमन बॉडी को हो सकती है। एंड जोनाथन यहाँ बूब इंथुजियास्ट है, he likes to touch and feel all the boobs he could find. And अपनी एस ठीक करने के लिए जोनाथन फ्लाइट अटेंडेंट को भी टच कर सकता है। ऑल्सो 1996 में सोनी के शू योशिदा ने ये गेम की PS1 release के लिए कोजिमा को ये फीचर हटाने को कहा था, जिसे कंप्लाई करने के लिए PS1 version में सेंसरशिप इंट्रोड्यूस की गई, जिसमें पहले ये सब जिगल एनिमेशंस बहुत स्लो कर दी गई। एंड PS1 version में आप सभी फीमेल के चेस्ट को टच नहीं कर सकते, कुछ फीमेल्स कंप्लीटली कट कर दी गई एंड टच कितनी बार कर सकते हैं वो भी 2-3 पर लिमिट कर दिया। वेयर एज ओरिजिनल PC98 version में आप लोरेन को छोड़कर सभी फीमेल्स को टच कर सकते हो। एंड ये चीज़ सितंबर 1996 की सेगा सैटर्न रिलीज में भी है। That's why Sega Saturn version को policenauts का डेफिनेटिव एडिशन माना जाता है। Now since Kojima की टीम ने इस गेम में हर एक चीज का लोर बनाया है तो let me tell you some important things about Beyond Coast. Beyond एक सिलेंड्रिकल टाइप कॉलोनी है जिसका डायमीटर 6.5 किलोमीटर है एंड लेंथ 32 किलोमीटर्स। ये कॉलोनी अर्थ से 3,80,000 किलोमीटर दूर है, ऑलमोस्ट सेम एज मून। ये कॉलोनी हर 2 मिनट में रोटेशन पूरी कर अर्थ की ग्रेविटी बनाती है। एंड सिंस मून पे एक दिन एक महीने का होता है, बियॉन्ड कोस्ट में सोलर अरेज को मोड़कर डे एंड नाइट साइकिल बनाया जाता है। इस कॉलोनी का क्लाइमेट बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी है ऑफ यूएसए वेस्ट कोस्ट, इसलिए इसे बियॉन्ड कोस्ट नाम मिला। एंड यहाँ का इन्वायरमेंट भी अर्थ की कॉपी है और यहाँ कोई भी इंसेक्ट्स नहीं है, बस सीड डिस्पर्सल के लिए हाउस फ्लाइज एंड सॉइल उपजाऊ रखने के लिए अर्थवॉर्म्स यहाँ छोड़े जाते हैं। एंड लास्ट में 2013 के बाद अब तक बियॉन्ड की पॉपुलेशन 1 मिलियन यानी 10 लाख हो चुकी है एंड 2040 तक अब बियॉन्ड में लोगों की सेकंड जनरेशन स्टार्ट हो चुकी है। ऑल्सो फ्लाइट में ही जोनाथन यहाँ बीबीसी न्यूज भी देखता है which stands for Beyond Coast Broadcasting, और इसी शो की एंकर केरन होजो लोरेन की डॉटर थी। सो न्यूज में दिखाते हैं कि बियॉन्ड कोस्ट में नार्क नाम का ड्रग हद से ज्यादा वायरल हो चुका है and Beyond Coast police short में बीसीपी इस ड्रग को कंट्रोल करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। एंड ये drug addictiveness of morphine and hallucinogenic properties of LSD को मिक्स करके बनता है एंड स्पेस में ये सबसे ज्यादा कॉमन इलीगल ड्रग है। ऑल्सो रेडवुड से बात करते एंड एक और बीबीसी ब्रॉडकास्ट से पता लगता है कि बियॉन्ड पे ऑर्गन्स की हैवी शॉर्टेज है एंड यहाँ स्पेस की वेटलेसनेस एंड कॉस्मिक रेज से ऑर्गन एबनॉर्मेलिटीज बहुत कॉमन है।
सो, इसी के साथ जोनाथन अब बियॉन्ड पे पहुंच। ये था एंड ऑफ Prologue एंड अब स्टार्ट होता है act one which is beyond. Jonathan beyond coast पे पहुंच, यहाँ उसके पास प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर वाले प्रिविलेजेस नहीं हैं, जिससे जोनाथन को पता है कि इस केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए उसे उसके बेस्ट फ्रेंड एड की हेल्प लेनी होगी, जो कि अभी भी बीसीपी में काम करता है। सो जोनाथन के बीसीपी पहुंच, यहाँ अब वो न्यू ईएमपीएस सूट देखता है। By the way BCP stands for beyond coast police and EMPS for extra vehicular mobility suit, जिसे एम्प्स भी कहते हैं। एंड कोजिमा को इस गेम में एक्रोनिम्स बनाना बहुत पसंद है। सो, बीसीपी के अंदर पता लगता है कि एड कोई बड़ा ऑफिसर नहीं बल्कि बीसीपी की वाइस स्क्वाड का चीफ है। एंड वाइस को बीसीपी का जंकयार्ड कहा जाता है, एज सबसे बोरिंग केसेस वाइस को मिलते हैं। ऑल्सो फॉरगॉट टू मेंशन कि बीसीपी में policenauts को दशकों पहले ही बंद कर दिया गया था, उसकी जगह अब एपी यूनिट बनाई जाती है which is advanced police. And BCP में अब सारा काम एपी ही करते हैं एंड एपी में मोस्टली फ्रोजनर ही वर्क करते हैं। सो ये सब इन्फो के साथ जोनाथन के वाइस में पहुंच, यहाँ एड सुबह ही सो रहा था एंड जोनाथन के उसे उठाते दोनों दोस्त इतने दशकों के बाद मिल रहे थे। एंड जोनाथन एड को उसकी इस केस में हेल्प करने को कहता है, बट एड के पास कोई ज्यादा जुरिस्डिक्शन नहीं बची, hence they call Vice a junkyard. But as Jonathan अकेला इस केस पर वर्क करने यहाँ से जाने वाला था, एड अपनी स्टबर्ननेस छोड़ चाहे उसे जितनी डांट पड़े, उसकी रिटायरमेंट पेंशन चली जाए, तब भी एड जोनाथन की हेल्प करने के लिए रेडी हो जाता है। एंड एड की यूनिट के डेव एंड मैरल भी इस केस में जोनाथन की हेल्प करेंगे। So let's address the elephant in the room. ये मैरल भी मैरल सिल्वरबर्ग ही है, बट ये डिफरेंट कैरेक्टर है। And policenauts metal gear universe में भी कैनन है, बट वो कैसे कैनन है ये मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। बिल्कुल एमजीएस की तरह ये मैरल भी बहुत टफ एंड स्ट्रॉन्ग है एंड वो होम से यहाँ बियॉन्ड में शिफ्ट करी। Dave on the other hand वो बियॉन्ड में ही पैदा हुआ एंड वो होम माइग्रेट करना चाहता है एंड उसे हैमबर्गर्स बहुत पसंद हैं। वो बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनता एंड एस वाइस में लोगों को जिंदा पकड़ना रहता है तो उसकी गन ट्रेनिंग सिर्फ नॉन लीथल एरियाज में मारने की ही है। Now there is another elephant in the room too actually. So अगर जोनाथन मैरल की चेस्ट टच करना चाहता है तो पहले तो मैरल उन्हें हाथ भी नहीं लगाने देगी, फिर मैरल एक डील करती है कि अगर जोनाथन उसका शूटिंग रेंज का हाई स्कोर तोड़ देता है और 550 points, then she will consider. And I spend 4 hours of my life figuring out controller से कैसे ऑप्टिमली ये स्कोर तोड़ सकते हैं एंड माउस भी अटैच करके देख लिया until I finally cracked it. And यहाँ ये जोक है कि मैरल के boobs were so hard from all the rough and toughness that it makes elephant sound.
So there's something you like about me, huh?
Yeah, you've got a great butt.
Oh, I see. First it's my eyes, now it's my butt. What's next?
सुनाओ एड हमें बीसीपी के अदर ब्रांचेस दिखाता है, जिसमें फर्स्ट हम फोरेंसिक लैब में पहुंच यहाँ के लीड डॉक्टर विक्टर यर्गन से मिलते हैं, जो कि रशिया से है, एंड उसने अपने एआई डिवाइस को गोरबी नाम दिया, named after the last president of Soviet Union Mikhail Gorbachev. Also Victor Jonathan को एज फॉर्मर policenaut पहचानता है एंड जोनाथन के विक्टर को लोरेन से मिले कैप्सूल्स एंड ये आधा लीफ देते। विक्टर कुछ ही घंटे में इन कैप्सूल्स को एनालाइज कर हमें बताएगा। मीनवाइल जोनाथन एंड एड अब एपी पुलिस में जाते हैं, जहां जोनाथन अपने फॉर्मर policenaut गेट्स बैकर से मिलता है, जो अब एपी का कमांडर एंड पूरे बीसीपी का चीफ है। यहाँ जोनाथन जोक करता है कि वो अब यहाँ का बिग बॉस है। नाउ जोनाथन गेट्स को भी बताता है कि वो यहाँ एक टोकुगावा एम्प्लॉय उसका मिसिंग केस सॉल्व करने के लिए आया है एंड यहाँ टोकुगावा पूरे बियॉन्ड को कंट्रोल करता है, एज टोकुगावा ग्रुप की हर सेक्टर में एक कंपनी है। For example Tokugawa heavy industries, Tokugawa pharmaceuticals, construction etcetera. And beyond में Tokugawa is like Vladimir Putin in Russia as he owns everything. By the way ये सादाओकी टोकुगावा वही है जो 30 साल पहले जोनाथन के साथ एक policenaut था और 20 साल पहले ही टोकुगावा ने बीसीपी की जॉब छोड़ अपनी टोकुगावा ग्रुप को संभाला एंड अब वो इतना बड़ा आदमी बन चुका है। एंड गेट्स बैकर भी यही कहता है कि सिंस टोकुगावा इज इन्वॉल्व तो वो इस केस में ऑफिशियल इंक्वायरी नहीं कर सकते, बट वो एड एंड जोनाथन को अनऑफिशियली इस केस को फॉलो करने की परमिशन दे देता है एंड अगर दोनों को कुछ मिलता है तो एपी अपना फुल सपोर्ट देगी। और यहीं एपी ऑफिस में ही जोनाथन को वहीं टोनी रेडवुड दोबारा मिलता है, जो यहाँ एपी ऑफिसर था। एड बताता है कि रेडवुड एपी का बॉम्ब डिस्पोजल हेड है। Also he is the best EMPS pilot, जिससे उसे मिस्टर गोडार्ड भी कहते हैं। रेडवुड यहाँ रियल में नाइस नहीं है, वो बस प्लेन में जोनाथन के साथ नाइस होने की एक्टिंग कर रहा था। ऑल्सो रेडवुड यहाँ एड से एक बॉम्ब रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, एस एड अर्थ पे बॉम्ब स्क्वाड में था until he joined narcotics in beyond. So Redwood कहता है कि एक बॉम्ब मेकर अपने बॉम्ब में बहुत सेफ्टी प्रोटोकॉल्स रखता है एंड एड बॉम्ब को डिफ्यूज करने के लिए रेड एंड ब्लू में से कौन सी वायर काटेगा, जिसमें Ed red for Redwood choose करता है एंड रेडवुड कहता है कि रॉन्ग ऑप्शन। बॉम्ब मेकर्स को पता है कि सभी रेड वायर ही सिलेक्ट करेंगे, तभी ही वो पहले ब्लू वायर को कट करता है। इसी टिप के साथ बोथ एड एंड जोनाथन वापस विक्टर के पास पहुंच। विक्टर ने अभी तक उन कैप्सूल को एनालाइज कर लिया एंड वो बताता है कि चारों कैप्सूल्स नॉर्मल कैप्सूल्स हैं ऑफ विटामिन्स, कफ मेडिसिन एक्सेट्रा, और ये कैप्सूल्स तो ऑलरेडी मार्केट में भी बिक रहे हैं and there is nothing illegal about them. But फिर होजो इन्हीं कैप्सूल्स को लोरेन को क्यों देगा? देयर मस्ट बी समथिंग, जिसमें विक्टर कहता है कि एक ही चीज है जो समझ में नहीं आ रही, हर ड्रग का उसका आइडेंटिफिकेशन कोड होता है और इन कैप्सूल्स में भी टोकुगावा फार्मा के सिंबल्स हैं, बट एक कैप्सूल पे लेफ्ट सिग्निया मिसिंग है और एक कैप्सूल पर राइट सिग्निया, और ये एक प्रिंटिंग मिस्टेक भी हो सकती थी, बट फिर अदर दो कैप्सूल पर भी ऐसा ही है।
सो इन कैप्सूल्स में कुछ तो होगा एस लोरेन ने अपनी जान गंवाकर इन्हें जोनाथन तक पहुंचाया, बट कैप्सूल से अलग वो लीफ पे चलते तो डॉक्टर इमीडिएटली बता देता है कि ये ब्लैक पॉपी लीफ है एंड पॉपी मतलब अफीम वाला प्लांट और पॉपी मेन इंग्रेडिएंट है in space drug called narc and beyond पर पॉपी कल्टीवेशन दशकों पहले ही बैन कर रखी थी, जिसमें एड समझता है कि ये पॉपी अर्थ से यहाँ आ रहे होंगे, लेकिन विक्टर अपने एनालिसिस से कंक्लूड करता है कि ये लीफ आर्टिफिशियली ग्रो किया गया एंड ये लीफ इतना साफ है कि इस पे मिले सब्सटेंस सिर्फ बियॉन्ड में ही मिल सकते थे, यानी कि ये लीफ बियॉन्ड में ही इलीगली ग्रो किया गया। सो इन सब चीजों की सेंस बनाने के लिए both Jonathan and Ed Tokugawa pharma से पूछताछ करने पहुंचते हैं, जहां माइकल साटो नाम का गार्ड दोनों को अटेंड करता है। एंड यहाँ लॉबी में एक येलो कलर का हैवीली बैरिकेटेड रूम भी था, जिसके पार इनकी फार्मेसी की फैक्ट्री है। और इस रूम के बारे में पूछने पे साटो बताता है कि इस रूम में घुसने के लिए टोकुगावा से पर्सनल परमिशन चाहिए रहेगी। एंड सिंस दोनों के पास कोई वारंट नहीं है तो दोनों किसी तरह इस गार्ड को कैंजो होजो का रूम अनलॉक करने के लिए मना लेते हैं। होजो यहाँ टोकुगावा फार्मा में डीडीएस ब्रांच में था, which stands for drug delivery system, जिसमें होजो का काम था कि स्पेस में ये मेडिसिन कैसे आसानी से ह्यूमन बॉडी में मिक्स हो जाएं, ये सब ढूंढना। एंड इस ऑफिस में हमें होजो का पीसी नेम्ड टी गियर 99 दिखता है। ये कंप्यूटर सिर्फ टोकुगावा एम्प्लॉयज के पास ही रहता है, एज ये पीसी टोकुगावा नेटवर्क से कनेक्टेड थे। एंड यहाँ पता लगता है कि होजो ने के सीरीज की मेडिसिन पर काम किया और अब वो यहाँ के नाइन सीरीज पर काम कर रहा था, जो कि अभी अनरिलीज्ड है। यहीं होजो के व्हाइट बोर्ड पे जोनाथन देखता है कि यहाँ फिफ्टींथ डेट को जब होजो मिसिंग हुआ था, उस दिन उसने अपने शेड्यूल में लिख रखा था कि के नाइन ड्रग के hundred set at BCCH. BCCH यहाँ बियॉन्ड में सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। और ये सब देख गार्ड बताता है कि ये लोग अनटेस्टेड ड्रग्स को हॉस्पिटल में ट्रायल रन के लिए टेस्ट कर रहे होंगे। बट जोनाथन क्वेश्चन करता है कि इतनी बड़ी मात्रा में अनटेस्टेड ड्रग थोड़ी ना टेस्ट कर सकते हैं। सो यहाँ से हमें बस इतनी ही इन्फो मिलती है। बाकी की इन्फो के लिए दोनों बीसीसीएच में पूछताछ करने पहुंचते हैं। Also BCCH stands for Beyond Coast Central Hospital. Hospital के अंदर रिसेप्शनिस्ट से इस हॉस्पिटल की अथॉरिटी के बारे में पूछते वो हमें डायरेक्टर के रूम तक गाइड करती है और डायरेक्टर के ऑफिस में पहुंच यहाँ हमें बीसीसीएच की डायरेक्टर क्रिस गोल्डविन मिलती है, जो कहती है कि वो दोनों को पहचानती है। एंड she reveals कि तीस साल पहले वो एक मॉडल थी एंड जब दोनों policenauts थे तो सभी ने क्रिस के साथ एक मैगजीन के लिए फोटो खिंचवाई थी एंड she welcomes us. यहीं क्रिस का ऑफिस चेक करते जोनाथन क्रिस एंड एक बेबी की फोटो देखता है, जो क्रिस बताती है कि उसके फ्रेंड का बेबी है। एंड यहाँ Chris excessive amount of lavender perfume use करती है एंड जोनाथन ये चीज भी नोटिस करता है। नाउ क्रिस से केंजो होजो के बारे में पूछते उसे होजो का कुछ नहीं पता। एंड एड पूछता है कि हॉस्पिटल में फार्मास्यूटिकल्स कौन हैंडल करता है, जिससे क्रिस जुन इशिदा से बात करने को कहती है। इशिदा एक टोकुगावा फार्मा एम्प्लॉई है।
जो टोकुगावा के लिए बीसीसीएच में काम कर रहा था to monitor and control all Tokugawa medicine in this hospital. और इशिदा के ऑफिस पर जाने से पहले यहाँ क्रिस के पर्स से एक मैस्कीटो मशीन रिलीज हो जाती है। मैस्कीटो मैकेनिकल मॉस्किटोज पर बेस्ड मशीन्स हैं जो Tokugawa heavy industries and pharma ने बनाई, जिससे पेशेंट को बिना दर्द किए उनका ब्लड सैंपल निकाला जा सके। यहीं क्रिस का मैस्कीटो खराब हो यहाँ वहाँ घूमने लगता है और यहाँ एक मिनी गेम है टू कैच this mosquito जो क्रिस की चेस्ट पर बैठ जाएगा एंड जोनाथन क्रिस की चेस्ट से मैस्कीटो पकड़ लेता है।
Yeah, boy.
Did you like it?
सो अब जुन इशिदा के ऑफिस में पहुंच, यहाँ भी हमें टोकुगावा फार्मा का टी गियर 99 कंप्यूटर दिखता है एंड इशिदा से होजो की डिसअपीयरेंस के बारे में पूछते वो बताता है कि फिफ्टींथ को होजो काफी इमोशनल था एंड वो यहाँ तीन sets of K nine medicine के साथ आया, जबकि हमने होजो के ऑफिस में वो यहाँ हंड्रेड सेट्स के साथ आने वाला था ये पढ़ा। सो बाकी की 97 के नाइन ड्रग्स अब अनअकाउंटेड हैं। इशिदा आगे बताता है कि फिफ्टींथ को होजो यहाँ काम खत्म करने के बाद सीधा प्रेसिडेंट टोकुगावा से मिलने गया था एंड इशिदा जैसे एम्प्लॉइज टोकुगावा से हार्डली दो तीन साल में एक ही बार मिल सकते हैं, बट होजो टोकुगावा का स्पेशल था एज उसने प्रेसिडेंट के घर पर डिनर वगैरह भी कर रखा था। जोनाथन के ये सादाओकी टोकुगावा कहाँ मिलेगा ये पूछते इशिदा टोकुगावा हेडक्वार्टर्स में जाने को कहता है एंड यहाँ टोकुगावा हेडक्वार्टर्स पूरे बियॉन्ड को जोड़ रहे एक मेन पिलर में है जिसे द प्रॉप भी कहते हैं। ये पिलर में 40 फ्लोर्स थे and it's a massive building. Now Ed and Jonathan के इस बिल्डिंग के अंदर पहुंच दोनों रिसेप्शनिस्ट से सुनते हैं कि टोकुगावा यहाँ एक मीटिंग में है और हम उससे ऐसे ही नहीं मिल सकते। और इस रिसेप्शनिस्ट से होजो के बारे में पूछते हमें यहाँ इस बिल्डिंग में हर विजिटर का रिकॉर्ड रखा जाता है ये पता लगता है। एंड फिफ्टींथ को केंजो होजो यहाँ आया था कि नहीं ये चेक करने पर पता लगता है कि यस होजो चार बजे यहाँ प्रेसिडेंट से मिलने आया था। और एड के वो यहाँ से निकला कब ये पूछते यही ये डेटाबेस में होजो यहाँ से अभी तक गया ही नहीं ये पता लगता है। सो एड एंड जोनाथन को ये समझ आ जाता है कि होजो यहीं से गायब हुआ एंड अभी तक दोनों को होजो के घर की लोकेशन मिल जाती है। सो दोनों अब होजो के रेजिडेंस में जाते हैं और होजो का घर यहाँ काफी पोर्श जगह पे था। यहाँ हम लोरेन एंड होजो की डॉटर केरन होजो से मिलते हैं जो जोनाथन को बिल्कुल यंग लोरेन जैसी दिखती है। बट केरन जोनाथन को पहचान एस जोनाथन उसकी मदर का एक्स हस्बैंड था तो जोनाथन को लेकर उनके घर में बहुत लड़ाइयाँ हुई and as Lorraine last time Jonathan से मिलकर उसकी डेथ हुई थी तो इसी से केरन जोनाथन को उसकी लाइफ बिगाड़ने का दोषी समझती है। बट जोनाथन के समझाते कि वो यहाँ ये केस सॉल्व करने आया है, केरन उसकी नहीं सुनती अंटिल एड केरन को बताता है कि जोनाथन अपनी एक्स वाइफ से कितना प्यार करता था एंड वो लोरेन पर कभी आंच नहीं आने देता। इसी से केरन सिचुएशन समझ दोनों को घर के अंदर आने देती है। केरन से बात करने पर पता लगता है कि उसकी तबीयत बहुत ख़राब है, एस उसे ए प्लास्टिक अनीमिया है, जिसमें केरन की बॉडी न्यू ब्लड सेल्स नहीं बना पाती एंड इससे वो हेमोरेज इन्फेक्शन से बहुत ससेप्टेबल है। एंड खून की कमी होने के कारण केरन बहुत ही पेल वाइट दिखती है। एंड इस बीमारी का कॉज स्पेस की कॉस्मिक रेडिएशन है एंड इसका इलाज सिर्फ एक बोन मैरो ट्रांसप्लांट ही है। बस केरन का एच एल ए टाइप का डोनर पूरे बियॉन्ड में नहीं मिल रहा और इतने बड़े ऑपरेशन का खर्चा अलग, सो केरन स्लोली मर रही है। यहीं केरन से उसके फादर होजो के बारे में पूछते, पहले जोनाथन होजो की हॉबी ओल्ड म्यूजिक सीडी सुनना है ये सुनता है। Then Jonathan and add के होजो का यह सीडी कलेक्शन देखते, जिसमें एक सीडी बहुत ही अजीब थी, एस उसे म्यूजिक प्लेयर में डालने से सिर्फ बीप्स एंड बॉप साउंड सुनाई दे रहा था एंड अभी दोनों इस सीडी पर ध्यान नहीं देते। ऑल्सो केरन ये बताती है कि सिंस उसकी तबीयत कभी भी ख़राब हो सकती है तो बीबीसी न्यूज़ वाले उसके बदले उसका एआई क्लोन यूज़ करते हैं फॉर न्यूज़ रिपोर्टिंग। यहीं जोनाथन के होजो के स्टडी रूम में जा, यहाँ हमें होजो की टोकुगावा आईडी मिलती है जिसे अपने पास रखते केरन ने उसकी मदर की मेक शिफ्ट श्राइन बनाया है ये भी दिखता है। एस लोरेन की डेथ अर्थ पर होने से होम वालों ने लोरेन की बॉडी रिलीज नहीं की, हेंस केरन को बॉडी के बगैर ही एक फ्यूनरल अरेंज करना पड़ा। नाउ केरन के घर से होजो की आईडी लेने के बाद दोनों अब दोबारा टोकुगावा हेडक्वार्टर्स पहुंचते हैं ताकि रिसेप्शनिस्ट को ये आईडी दिखाकर कुछ और इन्फो मिल सके। और यहाँ पहुंच रिसेप्शनिस्ट बताती है कि यहाँ बिल्डिंग के गार्डन में टोकुगावा फार्मा की एक न्यू मेडिसिन लॉन्च की पार्टी चल रही है और जोनाथन एंड एड समझ जाते हैं कि सदाओकी टोकुगावा भी इस पार्टी में होगा ही। सो इस पार्टी में एंट्री के लिए दोनों रिसेप्शनिस्ट को मनाते हैं, बट she says कि सिर्फ टोकुगावा के फ्रेंड्स ही इस पार्टी में जा सकते हैं, जिससे जोनाथन टोकुगावा के साथ उसके policenauts डेज की फोटो दिखाकर रिसेप्शनिस्ट को हम टोकुगावा के लॉयल फ्रेंड्स हैं ये कन्विंस कर लेता है एंड दोनों को ट्वेंटिएथ फ्लोर के गार्डन पर जाने की परमिशन मिल जाती है। यहाँ पार्टी में हमें रिबर्थर्स मिलते हैं as Tokugawa companies twenty past year से डेड एक्ट्रेस मॉडल्स के डीएनए से उनके क्लोन्स बनाकर अपनी पार्टी में लोगों को एंटरटेन करते हैं। यहीं जोनाथन को इस पार्टी में अर्थ के माफियास भी दिखते हैं, ऑल्सो एक मिलिट्री ग्रेड ईएमपीएस सूट भी जो अभी मार्केट में नहीं आया। एंड कुछ देर बाद हमें टोकुगावा भी इस पार्टी पर मिलता है, जिसके साथ Chris and the last policenaut Salvatore Toscanini भी थे। जोनाथन सेल्वाटोरे से पूछता है कि वो यहाँ क्या करता है, जिसमें सेल्वाटोरे टोकुगावा के लिए मून पर माइनिंग वगैरह संभाल रहा था एंड वो यहाँ सिर्फ पार्टी के लिए आया। एंड ओवरऑल यहाँ टोकुगावा से बात करते वो बस डम बनने की एक्टिंग कर कि उसे कैंजो होजो का कुछ नहीं पता, यही कहता है, जिससे जोनाथन भड़क कर टोकुगावा पर चिल्ला देता है and he will go deep in this case, जिससे टोकुगावा जोनाथन एंड एड को पार्टी से निकलवा देता है। यहीं एड भी कहता है कि अभी हमारे पास टोकुगावा को ब्लेम करने के लिए कोई भी प्रूफ या एविडेंस नहीं है। सो एड जोनाथन को थोड़ी सी रेस्ट के लिए उसके घर लाता है and this is the end of act one. Act two is called astronauts, जहां एड के जोनाथन को अपने हाउस में लाते हम यहाँ एड की बेटी आना एंड एड द्वारा अडॉप्टेड बेटे मार्क से मिलते हैं। मार्क यहाँ मेंटल ट्रॉमा की वजह से गूंगा है, एज उसके वोकल कॉर्ड्स वगैरह तो ठीक हैं, लेकिन छोटी उम्र से ही उसने अभी तक एक भी लाइन नहीं बोली एंड वो अब बोलने की कोशिश करे भी तो भी नहीं बोल पाता। एंड मार्क यहाँ अपनी पेंटिंग्स के थ्रू कम्युनिकेट करता है। यहीं एड इसका रीजन रिवील करता है कि एक बार एड नार्क ओवरडोज का केस फॉलो कर जब वो सीन पर पहुंचा तो मार्क के फादर ने नार्क के नशे में अपनी वाइफ को चाकू से मार दिया एंड वो मार्क को भी मारने ही वाला था कि एड ने मार्क के सामने ही उसके फादर को मार दिया और इसी एक्सीडेंट से मार्क की आवाज चली गई और इसी दिन से एड ने गन चलाना छोड़ दिया। ऑल्सो यहीं एड ने मार्क को अनाथ देख उसको अडॉप्ट किया, बट मार्क यहाँ अभी तक एड को अपना फादर नहीं मानता, जिसमें जोनाथन कहता है कि बस बच्चे को और टाइम देते जाओ और वो समझ जाएगा। बट एड की बेटी आना ऑन the other hand वो 16 साल की है एंड वो अपने स्कूल में जीरो ग्रेविटी जिम्नास्टिक ट्रेनिंग करती है। Also she works part time at astronaut museum as a tour guide. Ed का रूम चेक करते पता लगता है कि एड की वाइफ कैथरीन वो पाँच साल पहले ऑर्गन फेलियर की वजह से पूरी हो गई। एस बियॉन्ड पे ऑर्गन डोनर्स की शॉर्टेज बहुत बड़ा इशू है एंड यहाँ 80% लोग डोनर ना मिलने की वजह से ही पूरे हो जाते हैं। एंड एड अब इस घर में अपने बच्चों के साथ ही रहता है एंड आना ही घर का सारा काम एंड कुकिंग करती है। यही ये रूम में जोनाथन एक बहुत महंगा पर्स भी देखता है of Alice brand. Alice most expensive brand है इन बियॉन्ड एंड एड ने किसी तरह ये एक्सपेंसिव पर्स अपनी बेटी को भी गिफ्ट कर रखा था। नाउ जोनाथन अब आना द्वारा बनाया खाना खाता है जो कि इतना अच्छा नहीं था। एंड यहाँ कोजिमा फैशन में यहाँ एक सब स्टोरी है कि अगर आप जोनाथन को कैल्शियम सोए मिल्क पिलाते जाएंगे तो जोनाथन को लूज मोशन लग जाएंगे एंड आगे के हर मिशन पे उसे पहले टॉयलेट यूज करना रहेगा अंटिल क्रिस पीसीसीएच की डायरेक्टर उसे डायरिया की दवाई दे। बट यहीं लंच के बाद एड के घर एक वॉइस ओनली कॉल आती है जो आना उठाकर अपने पापा को बताती है कि ये कॉल कोई कैप्सूल्स के बारे में है। एंड एड ये फोन आंसर कर यहाँ कोई वॉइस चेंजर लगाकर दोनों एड एंड जोनाथन को A M M astronaut memorial museum में बुलाता है। दोनों के यहाँ पर पहुंच यहाँ पर मैनकाइंड के सभी स्पेस मिशंस की नॉलेज थी और यहीं policenauts के बारे में भी स्टैचू एंड मेमोरी अवेलेबल थी। यहीं दोनों के पूरा म्यूजियम देखने के बाद दोनों को यहाँ एक बंदा ओल्ड एस्ट्रोनॉट सूट पहने मिलता है। And again in Kojima fashion ऐसे इन्फॉर्मेंट का कोड नेम होता ही है एंड ये बंदा अपने आप को नाइन स्टार्स बुलाता है।
नाइन स्टार्स यहाँ बहुत कुछ रिवील करता है। सबसे पहले कि होजो मारा जा चुका है एंड हमें उसकी बॉडी कभी नहीं मिलेगी because वो बियॉन्ड पर है ही नहीं। Then ये जो कैप्सूल्स जोनाथन को लोरेन ने दिए, ये कैप्सूल्स एक्चुअली में नार्क ड्रग हैं, जो कि टोकुगावा फार्मा होजो से ऐसा तरीका बनवा रहे थे कि ताकि ये लोग नार्क ड्रग को आसानी से मार्केट पर बेच पाएं, जो कि होजो ने के नाइन सीरीज के साथ बना दिया। एंड होजो एंड ये नाइन स्टार्स इस के नाइन ड्रग को बगैर टोकुगावा के परमिशन के ब्लैक में बेच रहे थे ताकि सारा प्रॉफिट इन्हें मिले, जिसी की नॉलेज की वजह से कोट एंड कोट उन्होंने होजो को मरवाया। एंड अब इस नाइन स्टार की लाइफ भी डेंजर में है। एंड वो हमें ये सब इसीलिए बता रहा है कि हम लोग उसका अर्थ पर जाने का इंतजाम करें एंड उसे एक सेफ लोकेशन पर रखें। जोनाथन के नाइन स्टार्स को बोलते कि उन्होंने के नाइन ड्रग को चेक किया, लेकिन उसमें तो कोई नार्क नहीं था। एंड यहाँ नाइन स्टार्स टाइम कम होने की वजह से हमें एक होजो द्वारा बनाई सीडी रोम के बारे में बताता है। सो, होजो ने ये कैप्सूल्स को माफिया एंड मार्केटिंग टीम को एक्सप्लेन करने के लिए एक सीडी बनाई थी। एंड होजो ने ये ऑफिशियल सीडी की एक कॉपी भी बना रखी थी जो नाइन स्टार स्पेकुलेट करता है कि होजो के घर में होगी। एंड जोनाथन के पूछते कि इस डे एंड एज में सीडी कौन यूज करता है। नाइन स्टार कहता है कि सीडीज को अब कोर्ट में एविडेंस की तरह नहीं देखते एंड एज सीडी ड्राइव्स कोई यूज नहीं करता तो मेजोरिटी सीडी को देख भी नहीं पाते। That's why Hojo used CD, क्योंकि ये ancient way of storing data था। इसी से जोनाथन को याद आता है कि जो सीडी दोनों ने होजो के घर में देखी थी जिसपे कोई म्यूजिक नहीं था, ये वही सीडी होगी। Then nine star बताता है कि ये सीडी कोई भी नॉर्मल प्लेयर पर नहीं चल सकती, सिर्फ और सिर्फ Tokugawa network terminal T gear 99 में ही चल सकती है। और इस सीडी की इंक्रिप्शन इतनी एडवांस थी कि बीसीपी भी इसे क्रैक नहीं कर सकते। Then nine star हमें इस सीडी को देखने का तरीका बताता है कि हमें एक टोकुगावा फैसिलिटी में पहुंच किसी की employee ID card then employee ID code डालना पड़ेगा और ये आईडी कोड्स बेस्ड है on Japanese family crest. Last में इससे पूछते कि वो लोगों ने लोरेन को क्यों मरवाया, तो नाइन स्टार कहता है कि होजो ने शायद लोरेन को कुछ ऐसा बता दिया होगा जो उसे नहीं बताना चाहिए था। एंड ये बंदा कहता है कि ये केस इतना बड़ा होगा कि कोई भी सोच नहीं सकता and these capsules are just the tip of the iceberg. Also ये लोगों ने बीसीपी को भी इन्फिल्ट्रेट कर रखा है, so watch out. Now Jonathan इसे अरेस्ट करके सब कुछ कोड वर्ड्स की जगह इससे सब इन्फो निकालने के लिए कहता है, बट नाइन स्टार्स उसे जो पता था वो वैसे ही बता रहा था एंड अरेस्ट करने की कोशिश से वो भाग जाएगा एंड दोबारा नहीं मिलेगा। सो जोनाथन एंड एड इसे यहाँ से जाने देते हैं। एंड now हमें ये कैप्सूल्स क्या थे ये जानने के लिए वो सीडी देखनी पड़ेगी। दोनों पहले केरन के घर जा वो सीडी लेते वक्त केरन बताती है कि उसे अभी एक वुमन की वॉइस ओनली कॉल आई थी about CD and she said कि उसके फादर ने ये सीडी उससे बोरो की बट केरन के वो कोई सीडी के बारे में नहीं जानती, ये कहते ही उसने फोन काट दिया। सो जोनाथन एंड एड भी समझ जाते हैं कि it's a race against time, यानी उन्हें ये सीडी जल्द ही देखनी पड़ेगी। सो हम यहाँ से सीडी देन होजो का फैमिली क्रेस्ट क्या है ये किरण से पूछकर टोकुगावा फार्मास्यूटिकल बिल्डिंग में पहुंचते हैं और इस समय ये बिल्डिंग बंद थी एंड अंदर कोई भी नहीं था। सो दोनों सीसीटीवी से बच इस बिल्डिंग में चोरी घुसते यहाँ होजो की लैब में पहुंच, यहाँ से टी गियर 99 मिसिंग था एंड यहाँ से अभी तक होजो के सारे सबूत वाइप आउट कर दिए गए। जोनाथन को याद आता है कि उसने एक टी गियर 99 बीसीसीएच में भी देखा था, तो दोनों जल्दी से इस हॉस्पिटल में पहुंचते हैं जो इस समय खाली था और डायरेक्टर के ऑफिस से गुजरते क्रिस यहीं थी जो बताती है कि वो यहाँ देर रात तक वर्क कर रही थी और वो किसी अथॉरिटी को अलर्ट ना करे इसके लिए उसे भी हम यहाँ क्या करने आए हैं वो बताना होगा, जिससे एड उसे ये सीडी एंड उसका टी गियर 99 यूज करना है बता देता है। एंड तीनों मिलकर क्रिस की फार्मेसी में पड़ा टी गियर 99 यूज कर इसमें होजो की आईडी इंसर्ट कर देन जोनाथन ने केरन के घर पर सभी जापानीज क्रेस्ट देखी थी, उसी से जोनाथन ये कोड क्रैक कर लेता है। बाय द वे ये सेक्शन एक पायरेसी मेजर था, same as Metal Gear Solid 1 जहां मैरिल की frequency back of the CD case लिखी होती है, उसी तरह यहाँ कौन सा क्रेस्ट किसका है ये policenauts की मैनुअल में मेंशन था, जो कि अब तो आप एक गूगल सर्च से ढूंढ सकते हैं। ऑल्सो ये सीक्वेंस पार करके मेरे को इतनी हंसी आई, सी it yourself. Now इस अनलॉक्ड पीसी में सीडी इंसर्ट करते हमें इस वीडियो से पता लगता है कि टोकुगावा फार्मा ने ये कैप्सूल से नार्क ड्रग को आराम से लीगली मार्केट में बेचने वाले थे और ये कैप्सूल से नार्क ऐसे एक्टिवेट होता है कि आपको ए एंड बी कैप्सूल साथ में खाने पड़ेंगे जो कि आपकी बॉडी के अंदर जा नार्क ड्रग बन जाएंगे। एंड इन कैप्सूल्स को इंडिविजुअली चेक करने से या इसका कंटेंट चेक करने से कोई भी इनके अंदर के ड्रग को डिटेक्ट नहीं कर सकता, बिकॉज ये ड्रग कैप्सूल के इंग्रेडिएंट्स में नहीं बल्कि कैप्सूल की जेलेटिन लेयर में है। और कौन से कैप्सूल एक साथ खाने हैं उन्हें आइडेंटिफाई करने के लिए आपको टोकुगावा के क्रेस्ट लोगों को देखना पड़ेगा and both left and right crest वाले कैप्सूल्स को ही आपको एक साथ खाना है टू एक्टिवेट नार्क। सो ये इन कैप्सूल्स की सच्चाई थी। एंड जोनाथन सबूत के लिए क्रिस से क्या उसके पास कोई और के नाइन सैंपल्स पड़े हैं तो उससे मांगता है, बट क्रिस के पास और कुछ नहीं था। एंड जोनाथन एंड एड ये भी समझ जाते हैं कि होजो ने ये ड्रग कैप्सूल्स जानते हुए बनाए एंड शायद जुन इशिदा टोकुगावा फार्मा का एम्प्लॉय जो यहाँ बीसीसीएच में काम करता था वो भी होजो के साथ मिला हो सकता है एंड टोकुगावा इशिदा को भी मारना चाहेंगे। लेकिन सबसे पहले सबूतों को सहेजने के लिए हम वापस बीसीपी हेडक्वार्टर्स पहुंचते हैं, एज हमने ये कैप्सूल्स डॉक्टर विक्टर को दिए थे जांच के लिए एंड उसे भी ये कैप्सूल्स कैसे वर्क करते हैं ये बताते वो इन्हें बाइनरी नारकोटिक्स कहता है।
लेकिन विक्टर बताता है कि ये कैप्सूल्स एपी का टोनी रेडवुड उससे पहले ही ले गया, सेइंग कि जोनाथन एंड एड ने उसे ये कैप्सूल लेने को कहा, यानी कि दोनों के पास ये कैप्सूल्स ड्रग्स हैं, ये प्रूफ करने का कोई तरीका नहीं बचा and that CD will not count as proof. यहीं दोनों एपी रूम में रेडवुड को कन्फ्रंट करते हैं, जो कि उन्हें कैप्सूल वापस दे देता है, लेकिन एज जोनाथन नोटिसेस ये कैप्सूल्स वो नहीं थे एंड रेडवुड ने इन्हें एक्सचेंज कर दिया एंड वो बहुत बिजी है ये कहकर रेडवुड यहाँ से चला जाता है। बीसीपी के चीफ गेट्स बैकर को ये सब के बारे में बात करते, बैकर विदाउट प्रूफ वो कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करेगा एंड उससे रेडवुड की हरकतों के बारे में भी बता। गेट्स फिर वही कहता है कि प्रूफ कहाँ है एंड he says कि वो रेडवुड को बचपन से जानता है एंड रेडवुड एक मोल है, वो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। सो जोनाथन एंड एड सब कुछ डेव एंड मैरल को भी रिवील कर देते हैं, एस वही इस यूनिट में सबसे ट्रस्टवर्दी बंदे बचे थे। जोनाथन मैरल से पूछता है कि उसे लोरेन के मर्डर केस में क्या पता लगा, जिसमें मैरल बताती है कि अर्थ पर कोई भी इसकी सही इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहा, एस लोरेन एक बियॉन्ड सिटीजन थी तो होम पुलिस सब कुछ बीसीपी पर डाल रहे हैं एंड बीसीपी इस केस की जिम्मेदारी नहीं लेंगे एस बॉम्ब ब्लास्ट अर्थ पे हुआ, सो ये केस पूरी तरह से ठप हो चुका था। बट मैरल ने अर्थ पर हुए सभी इंसिडेंट्स की लिस्ट चेक करी एंड उसे यहाँ कोई कैंजो होजो का नाम नहीं मिला, यानी कि होजो की बॉडी अर्थ पर नहीं हो सकती। यहीं डेव अपनी इन्वेस्टिगेशन से बताता है कि जब लोरेन का मर्डर हुआ उसी दिन रेडवुड भी वो अपनी फैमिली से मिलने होम जा रहा है ये कहकर छुट्टी पर गया एंड मर्डर के एक दिन बाद ही वो वापस भी आ गया। डेव बात करता है कि रेडवुड की कोई फैमिली के बारे में उसने तो कभी नहीं सुना, प्लस उसने जो स्पेस क्राफ्ट की टिकट खरीदी ये भी टोकुगावा ग्रुप की कंपनी ने स्पॉन्सर करी। सो रेडवुड टोकुगावा के लिए काम करता है और उसी ने लोरेन की कार में बॉम्ब प्लांट किया, ये तो तय ही है। बट यही मैरल कहती है कि उसके फोन पर किसी नाइन स्टार्स का फोन आ रखा था जिसने एक मैसेज दिया कि चीजें बदल चुकी हैं and meet him at same place 4 AM। लेकिन मैरल बात करती है कि ये आवाज किसी वुमन की थी and she had a home accent, but वो ये कॉल ट्रेस नहीं कर पाई because of high end encryption. So Ed and Jonathan को ये इन्फॉर्मेंट अर्थ की वुमन हो सकती है ये शक होता है एंड हम डेव एंड मैरल को बताकर we go at A M M at four A M. So इस म्यूजियम के अंदर नोटिसेबल चीज दिखती है कि पुलिस नोट सेक्शन में एड एंड जोनाथन का सर रिमूव कर रखा था एंड यहीं स्पेस कॉर्नर में हमें वो बंदा जो एस्ट्रोनॉट सूट पहने था उसका सर भी धड़ से अलग मिलता है। साथ में लिखा हुआ था कि policenauts drop the case. लेकिन अजीब चीज ये थी कि म्यूजियम के पीछे नाइन प्लैनेट्स की जगह टेन प्लैनेट्स थे एंड एड एंड जोनाथन के टेंथ प्लैनेट को चेक करते यहाँ मैस्कीटोस में लिपटा हुआ एक सर मिलता है जो कि इशिदा का था। सो जुन इशिदा जो बीसीसीएच में फार्मासिस्ट था एंड होजो का साथी था, वेल वही नाइन स्टार्स वाला इन्फॉर्मेंट था जिसे अब इन लोगों ने मार दिया। एंड जोनाथन ये नाइन स्टार्स का भी मतलब समझ जाता है कि ये इशिदा की फैमिली क्रेस्ट का लोगो था। बट यही ये आर्टिफिशियल मैस्कीटोस CO2 को ढूंढते एड एंड जोनाथन पर अटैक करते हैं कि एड जोनाथन को समझाता है कि कोरल वो बहुत heavy amount of carbon absorb करता है, सो इसकी CO2 release करने के लिए दोनों को एक एसिड चाहिए होगा। सो ये एसिड ढूंढते दोनों मून सरफेस लोकेशन पर पहुंच। यहाँ नील आर्मस्ट्रॉन्ग की स्टैचू में एक हिटमैन था जिसे जोनाथन अपनी बरेटा से पुट डाउन कर देता है। देन उसके पीछे दोनों को एक फायर एक्सटिंग्विशर मिल। एड इसी को कैटलिस्ट बना। जोनाथन के इसे कोरल के ऊपर शूट करने से सभी मैस्कीटोस रिलीज्ड CO2 की तरफ चले जाते हैं एंड दोनों सेफली यहाँ AMM से निकल पाए। अब बाहर दोनों सब वन प्लस वन जोड़कर अभी तक उन्हें क्या इन्फो मिली ये सब रिकैप करते हैं। सो जुन इशिदा एंड केंजो होजो ये साथ में काम कर रहे थे, लेकिन इशिदा को कोई पनिशमेंट की वजह से उसे BCCH की फार्मेसी असाइन हुई एंड इशिदा को यहाँ BCCH में काम करना इतना पसंद नहीं था। एंड इशिदा एंड होजो ने मिलकर एक्स्ट्रा मनी बनाने के लिए यहाँ BCCH से के नाइन ड्रग को बेचने का प्लान बनाया। एंड सिंस ये चीज जब टोकुगावा को पता लगी तो उसने पहले केंजो होजो को मरवाया एंड इशिदा किसी तरह इतने टाइम बचने में कामयाब रहा, बट अब वो भी मारा गया। लेकिन ये चीज क्लियर नहीं है कि ये किलिंग्स टोकुगावा करवा रहा था या उसके माफिया फ्रेंड्स। ऑल्सो एस मेरल ने कहा कि फोन पर उसने किसी वुमन से बात करी विद होम एक्सेंट, यानी अर्थ वाला एक्सेंट, जबकि इशिदा तो बियॉन्ड पे ही पैदा हुआ। सो फोन पर दोनों से कौन बात कर रहा था? दोनों ये सब डिस्कस करते हैं कि यहाँ एड की कार पर कोई बॉम्ब प्लांट करने की तैयारी कर रहा था and both Jonathan and Ed के इस बंदे को रोक, ये वही हेलमेट मैन था जिसे जोनाथन अर्थ पर लड़ा था एंड वो अपनी बाइक से भागता है एंड एड की कार यहाँ सही थी एज दोनों ने कार को टेम्पर करने से पहले ही उसे रोक लिया। सो दोनों इस कार से उसका पीछा करते हैं। यहाँ ये हेलमेट मैन की बाइक अर्थ की गैस बाइक थी जो कि यहाँ बियॉन्ड में इलीगल है, सो इसे पकड़ना और भी मुश्किल हो जाता है एंड जोनाथन अपनी बुलेट से इसकी बाइक को ऑफ बैलेंस करता है, बट एड भी एक ट्रक से टक्कर को रोकने के लिए उनकी कार भी फ्लिप हो जाती है। यहीं जोनाथन को ये हेलमेट मैन फिर से व्हाइट ब्लड ब्लीड कर रहा है ये दिखता है एंड दिस टाइम जोनाथन इस ब्लड का सैंपल रिकवर कर लेता है, बट देन ये हेलमेट गाय यहाँ बियॉन्ड की ट्रेन में बैठ यहाँ से भागने की कोशिश करता है। एड मैरल एंड डेव को कह इस ट्रेन का नेक्स्ट स्टेशन घिरने को कहता है एंड दोनों के ट्रेन के अंदर पहुंच यहाँ हेलमेट गाय ने अपना हेलमेट किसी बच्चे को पहना दिया एंड किसी का कोट पहन उसने बोगी में सब लोगों को डराकर उसके खिलाफ ना बोलने के लिए कहा, बट यही एक फादर जोनाथन को बता देता है कि वो उसका कोट पहने हैं एंड इस गाय के अगली बोगी में भागते यहाँ आउट ऑफ नोवेयर ये बंदा क्रिस को होस्टेज बना लेता है and at this point game makes it clear कि ये बंदा टोनी रेडवुड ही है, ऐसा हमें उसके पर्पल हेयर दिख रहे थे। बट क्रिस एक रैंडम सबवे में क्या कर रही थी कि यही नेक्स्ट स्टेशन आ जाता है एंड रेडवुड क्रिस को यहाँ फेंक यहाँ से भागता है, लेकिन क्रिस यहाँ बोथ जोनाथन एंड एड को स्लो करती है ये कह के कि उसे अकेला मत छोड़ो, शी इज अफ्रेड. यहीं बाहर मैरल एंड डेव तैनात थे जिसे एड ने वार्न भी किया था कि ये बंदे को लाइटली मत लेना एंड क्रिस से पीछा छुड़ा दोनों के ट्रेन स्टेशन से बाहर निकलते रेडवुड ने यहाँ डेव को क्रिटिकल कर दिया एस डेव अभी भी रेडवुड के नॉन वाइटल पॉइंट्स को ही टारगेट कर रहा था।
डेव मरने से पहले कंफर्म करता है कि yes that guy was Redwood from AP and Redwood के हाथ में एक बॉम्ब है और वो एक होस्टेज के साथ पास की शॉप में घुसा। Then Dave Meryl को कहता है कि वो हैमबर्गर से ज़्यादा मैरल से प्यार करता था एंड यही कह डेव मर जाता है। अब जोनाथन एंड एड शॉप के अंदर पहुँच, यहाँ रेडवुड एक बॉम्ब प्लांट करके भाग गया एंड ये होस्टेज आंटी बताती है कि उस बंदे ने इस आंटी के रियल एलिस पर्स में एक बॉम्ब प्लांट कर दिया एंड ये शॉप फेक एलिस बैग बेचती थी, यानी कि बॉम्ब रियल पर्स में है जो कि अब फेक्स में मिक्स मैच हो चुका है। एंड सिंस अभी तक रेडवुड काफ़ी दूर भाग गया होगा तो एड अब हमें ये बॉम्ब को डिफ्यूज करने को कहता है। एज हम बॉम्ब स्क्वाड के आने का वेट नहीं कर सकते। एंड एड इस लेडी से कंफर्म कर कि उसका पर्स रियल था ना। एंड एड एक और रियल एलिस पर्स ढूँढने को कहता है, जिसे हम देखकर जज कर सकेगी कौन सा रियल है और कौन सा फेक। जोनाथन एड को उसकी बेटी आना का पर्स यहाँ लाने को कहता है, बट एड रिवील करता है कि उसने भी अपनी बेटी के लिए पर्स इसी दुकान से खरीदा था एंड वो फेक है। ऑल्सो यहाँ एक और जोक है कि अगर जोनाथन यहाँ इस आंटी को टच करने की कोशिश करे तो यहीं बॉम्ब ब्लास्ट हो जाएगा। बट now Meryl यहाँ हमें उसका रियल एलिस पर्स देती है जो कि डेव ने उसे गिफ्ट किया था। एस डेव सेड की मैरल अपनी फेमिनिन साइड छुपा रही है एंड मैरल इस पर्स को यूज़ नहीं करती, सो वो ये हमें दे देती है। Now add old LA में बॉम्ब स्क्वाड में था एंड वो एंड जोनाथन यहाँ रियल पर्स ढूंढ इससे बॉम्ब डिफ्यूज करते हैं एंड यहाँ टाइमर में कुछ ही सेकंड्स बचे हैं एंड लास्ट में बात दो वायर्स पर आ जाती है, रेड एंड ब्लू। एंड यहाँ अगर आपको रेडवुड की बात याद हो जो उसने स्टार्टिंग में करी थी कि आप रेड और ब्लू में से कौन सी वायर काटोगे, तो ये रेडवुड हमें तभी से पागल बना रहा था। अगर आप उसकी बात मानकर ब्लू वायर को काटोगे तो आपको ये 20 मिनट का सीक्वेंस दोबारा करना पड़ता है। सो एंड में रेड वायर ही काटनी थी and Ed was right. So now ये बॉम्ब डिफ्यूज होने के बाद बाहर एपी अपने ईएमपीएस के साथ पहुँच जाते हैं, बट एज ये बॉम्ब डिफ्यूज हो चुका था तो वो यहाँ से जा रहे हैं कि मैरिल नोटिस करती है कि डेव की बॉडी यहाँ नहीं है एंड कोई एंबुलेंस भी उसे उठाकर नहीं लेकर गई कि जोनाथन यहाँ रेडवुड के ईएमपीएस में से रेड ब्लड टपक रहा था ये देख, जबकि रेडवुड तो एक फ्रोजनर है। सो एड कहता है कि ये रेडवुड के इशू को हमें ध्यान से हैंडल करना पड़ेगा, एस बीसीपी का चीफ वो कोई प्रूफ के बिना रेडवुड के खिलाफ एक शब्द नहीं सुनेगा। And this was the end of act two and act three is called drug. BCP chief दोनों को बुलाकर पूरा डांटता है कि दोनों ने बियॉन्ड का बेड़ा गर्क कर दिया। एस जोनाथन के हाईवे पे ओपन फायर करने से 18 लोग इंजर्ड हो गए एंड ऑलमोस्ट बियॉन्ड कॉलोनी में एक छेद होने वाला था with that bomb blast. And BCP chief Jonathan को रिमाइंड करवाता है कि वो अब कोई policenauts नहीं है, सो उसकी बियॉन्ड पर नहीं चलेगी। एंड यहीं वो जोनाथन की गन को जब्त कर लेता है एंड वो एड को भी समझाता है कि तीन साल में तेरी पेंशन लगने वाली है, सो ये चीफ अब दोनों को ये केस कंटिन्यू नहीं करने दे सकता एंड वो एपी को इस केस की जांच पर लगा देता है। एंड डेव के मरने के बाद भी चीफ रेडवुड पर शक नहीं करता। Now Ed and Jonathan voice room में मैरल से सुनते हैं कि डेव की बॉडी कहाँ गई कुछ नहीं पता। It's same as Hojo's body disappeared from beyond. Redwood की बाइक की जांच करते पता लगता है कि ये बाइक अर्थ से स्मगल हुई है एंड रेडवुड के रिकॉर्ड्स ऑन बीसीपी ये सब भी अल्टर्ड थे। एंड मैरल के एपी से पूछते कि रेडवुड ये इंसिडेंट के दौरान कहाँ था। एपी ने रेडवुड को अलग असाइनमेंट पर भेज रखा था, सो उसके खिलाफ अभी भी कोई सबूत नहीं है। बट रेडवुड के ईएमपीएस से निकल रहा रेड ब्लड डेफिनेटली डेव का ही होगा। सो मैरिल इस ईएमपीएस पे लुमिनोल टेस्ट कर ये पता लगाएगी। नाउ जोनाथन भी यहाँ रेडवुड की इंजर्ड बॉडी से कलेक्टेड व्हाइट ब्लड ये विक्टर को दे देता है टेस्ट करने के लिए, जिससे रेडवुड की इन्वॉल्वमेंट का कोई तो सबूत मिले। एंड रिजल्ट्स के आने तक जोनाथन एड को चोरों की तरह टोकुगावा फार्मा में वो येलो डोर के पीछे देखने में मना लेता है। एड यहाँ इस डोर का मैग्नेटिक लॉक हैक कर हम इसके अंदर जा देखते हैं कि ये जगह ही टोकुगावा ब्लैक पॉपी को आर्टिफिशियली ग्रो कर रहा था। एंड आगे की फैक्ट्री वेल वो नॉर्मल दवाइयां नहीं बल्कि नार्क कैप्सूल्स बना रहे थे। सुबह दोनों ये चीज बीसीपी चीफ को बता, चीफ भी अगर ये फार्म मिल गया तो सादाओकी टोकुगावा का अंत हो जाएगा। सो वो जोनाथन को उसकी पिस्टल वापस कर इमीडिएटली अपनी एपी पुलिस को रेडी कर रेडवुड यहाँ भी कुछ स्कीम कर रहा था, बट सभी टोकुगावा फार्मा में रेड मारने पहुंचते हैं।
रेट मारने आया तो रेट मारो।
लेकिन यहाँ ये सिक्योरिटी गार्ड अभी भी ये गेट ओपन नहीं करता कि सादाओकी टोकुगावा इन पर्सन यहाँ पहुंच वो खुद ये गेट खुलवा देता है। एंड सबके अंदर चेक करते यहाँ से अभी तक सारे ब्लैक पॉपीज रिमूव हो चुके थे, replaced with some flower. And back वाली फैक्ट्री वेल उसमें भी नार्क कैप्सूल्स की जगह अब नॉर्मल कैप्सूल स्विच कर दिए गए, जिससे जोनाथन एंड एड फूल्स बन जाते हैं। लेकिन बीसीपी चीफ एक फाइनल एफर्ट में पूरे प्लेस को ऊपर से नीचे एपी पुलिस से चेक करवाता है, जिसमें पुलिस को यहाँ एक लाश मिलती है। एंड ईएमपीएस यहाँ सब कुछ एनालाइज कर बताते हैं कि ये कैंजो होजो है, एम्प्लॉय ऑफ टोकुगावा, एंड इसका बॉडी टेम्परेचर एक्सेट्रा सब एनालाइज कर इसका टाइम ऑफ डेथ कुछ चार घंटे पहले होगा। देन मर्डर वेपन चेक करते यहाँ दो शेल्स पड़े थे जो कि एक रिकॉइल वेपन जो यहाँ बियॉन्ड में नहीं मिलता उसके हैं। देन चीफ रेडवुड से सीसीटीवी को चेक करवा सारे एविडेंस जोनाथन की ओर पॉइंट करते हैं। एंड यही रिवील होता है कि बीसीपी चीफ भी टोकुगावा के साथ मिला हुआ था एंड वो यहाँ Kenzo Hojo, Lorraine Hojo and Jun Ishida की मौत का इल्जाम जोनाथन पे डाल देता है। एज सीसीटीवी में जोनाथन यहाँ चार घंटे पहले आया इसकी फुटेज थी। फिर डोर हैंडल पर जोनाथन के फिंगरप्रिंट्स थे, प्लस जो फैसिलिटी का गार्ड है वो भी झूठी गवाही दे देता है कि उसने जोनाथन को होजो से लड़ते देखा था चार घंटे पहले। एंड चीफ यहाँ ये केस बना देता है कि जोनाथन ने होजो को उसकी एक्स वाइफ से मैरिज की जेलेसी के कारण मारा। एंड जोनाथन समझ जाता है कि उसको फ्रेम करने के लिए ही गेट्स ने उसकी गन वापस दी। प्लस अर्थ पे जो लोरेन को बॉम्ब से उड़ाया वो बॉम्ब डेटोनेटर भी जोनाथन के ऑफिस में प्लांट कर दिया जाता है, जो कि इसी वक्त ओल्ड एलए पुलिस रिकवर कर लेती है।
देन जो बाइक बियॉन्ड में इतना रैम्पेज मचाई, उसका बिल भी जोनाथन पे फाड़ देते हैं। एस ये बाइक भी सेम फ़्लाइट में आई थी जिसमें जोनाथन आया था। एंड ये सब सबूतों के साथ जोनाथन इनग्राम को अरेस्ट कर लिया जाता है। और जब जोनाथन को हैंडकफ कर रहे थे तो जोनाथन के पास रखा होजो का आईडी कार्ड एंड उसकी सीडी रोम ये जोनाथन के होजो को मारने के सबूत पे चेरी ऑन टॉप थी। एंड जोनाथन यहाँ वैन में नहीं बैठता, जिससे चीफ जोनाथन पे पैरालाइजर यूज़ करने को कहता है एंड जोनाथन बेहोश हो जाता है। जोनाथन की आँख खुलने पे वो यहाँ केरन के घर पे था, जो जोनाथन को बताती है कि वो बारह घंटे से बेहोश था। एंड केरन यहाँ जोनाथन की घड़ी जो लोरेन ने उसे दी थी, वो डैमेज होने की वजह से उतार लेती है। यहीं जोनाथन पूछता है कि वो तो अरेस्ट हो गया था तो वो यहाँ कैसे पहुँचा, जिसमें केरन बताती है कि बीसीपी जोनाथन को अर्थ पे एक्स्ट्राडाइट करने वाले थे कि एड एंड उसने बीबीसी से एक्स्ट्रा गाइस हायर कर एक बीबीसी वैन को बीसीपी वैन से क्रैश कर एक परफेक्ट एक्सीडेंट बना जोनाथन को बचा लिया। यहीं जोनाथन उठ केरन को उसके फादर का क्या हुआ ये सब बताता है। एंड यहाँ लोरेन द्वारा दी वॉच को भी देख जोनाथन अब ये वॉच नहीं पहनेगा। एज फ़र्स्ट ये वॉच 80 साल पुरानी थी। एंड सेकंड जोनाथन अब लोरेन की यादों को पीछे छोड़ना चाहता है। देन जोनाथन केरन के साथ ओपन हो उसे बता देता है कि वो और लोरेन प्यार की कमी के कारण स्प्लिट अप नहीं हुए थे। इट वाज लोरेन को जोनाथन का पुलिस में होना पसंद नहीं था। एस लोरेन हमेशा फ़िक्र करती रहती थी कि वो वापस आएगा कि नहीं। एंड कुछ डेंजरस मिशन के बाद लोरेन ने इतने स्ट्रेस से सुसाइड करने की कोशिश भी करी। इसलिए जोनाथन ने policenauts में अप्लाई किया फॉर अ इजियर जॉब जिससे लोरेन भी हैप्पी रहे। एंड जोनाथन की ट्रेनिंग के टाइम तक दोनों की रिलेशनशिप बहुत अच्छी हो चुकी थी। बट फिर जोनाथन के फ़र्स्ट मार्स मिशन के बाद इट वाज ऑब्वियस कि लोरेन एंड जोनाथन में डिवोर्स हो ही जाएगा। बट जोनाथन इसे भी डाउन प्ले करते वो बियॉन्ड में चला गया। एंड इसी के बाद जोनाथन को वो एक्सीडेंट हुआ, जिससे उसे 25 साल क्रायो स्लीप में रहना पड़ा। And Jonathan still remembers the last goodbye जो लोरेन ने उसे करी थी before he went to beyond. इसी के बाद जोनाथन टीवी में चेक करता है कि उसकी न्यूज़ हर चैनल पर थी एंड बीसीपी चीफ यहाँ जोनाथन को हैवी नार्क यूज़र बता रहा था। नाउ केरन यहाँ जोनाथन की सारी बातें सुनने के बाद उसे प्यार करने लगती है। एस केरन के पास उसकी डिज़ीज़ की वजह से थोड़ा ही टाइम बचा था तो वो ये जोनाथन के साथ स्पेंड करना चाहती थी। And things get very awkward कि यहीं केरन के घर पर एड का फ़ोन आता है। एंड एड यहाँ जोनाथन को बताता है कि होजो इशिदा के साथ नार्क सेल कर रहा था because of Karen. As Karen के ऑपरेशन के लिए उन्हें massive amount of extra money चाहिए थी। एंड ये सब एड ने होजो की डॉक्टर्स के साथ appointment and donor waiting list में प्रायोरिटी से जज किया। एंड एज केरन उसकी ओनली चाइल्ड थी, जिसके लिए होजो कुछ भी कर सकता था। Hence he sold Tokugawa narc for himself whereas Ishida के मोटिव्स क्लियर कट पैसा एंड टोकुगावा से बदले के थे।
Now add ये भी बताता है कि जो ब्लड टेस्ट जोनाथन ने विक्टर को दिया था, वेल इवन दो है तो वो first gen of artificial blood ही, जो कि सिर्फ military and AP police use करते हैं, बट विक्टर ये पक्का नहीं कह सकता कि it was of Redwood. Then Ed बताता है कि दो होजो की बॉडी की ऑटोप्सी बीसीसीएच को सौंप दी गई, बट जितना टाइम विक्टर ने होजो की बॉडी के साथ स्पेंड किया वो कहता है कि there is everything wrong with that body. And yes, ये बॉडी चार घंटे पहले ही डेड हुई, बट ये डेड लाइक स्टेट में बहुत दिनों से थी, जिसे बायोमोट स्टेट कहते हैं। और इसी स्टेट से टोकुगावा के बंदे होजो की बॉडी को उस फैक्ट्री में लाए एंड जोनाथन को सेटअप किया। Now Victor यहाँ बीसीसीएच में होजो की बॉडी को फर्दर चेक करने गया था, लेकिन अभी तक वापस नहीं आया। सो एड हमें बीसीसीएच जा विक्टर को चेक करने को कहता है। यहीं पी एस वन वर्जन में ये चीज कट कर दी गई, लेकिन ये सेगा सैटर्न वर्जन में है, जिसमें एड बताता है कि उसने जोनाथन की गन भी रिकवर कर ली और वो अब उसने कैरन को दे दी। एंड जोनाथन जब फोन रखता है तो केरन जोनाथन की तरफ गन पॉइंट कर वो हमें बिट्रे कर रही है ऐसा प्रिटेंड करती है, but then she says
変なことを考えない方がいいわよ。銃の使い方くらいは分かってるわ。
どうするつもりだ？
そうね。こっちに来て。キスしなさい。
カレン。
どう？びっくりしたでしょ？
本気だと思った。
はい、あなたの銃返すわね。
So she was just playing. Now Jonathan रात में बीसीसीएच जा रहा है ये सुनने के बाद केरन भी हमारे साथ आती है, एस अब वो अपना बचा टाइम जोनाथन के साथ स्पेंड करना चाहती थी। And this was the end of act three and act four बहुत ही छोटा है which is called organ. Now Karen को यहाँ बीसीसीएच का लेआउट पता था एस वो यहाँ बहुत बार आ चुकी है एंड डेड बॉडीज हॉस्पिटल के मॉर्ग में रहती हैं। सो केरन जोनाथन को बेसमेंट में लाती है जहां लाइट नहीं थी एंड यहाँ आप एक्सीडेंटली केरन की चेस्ट पर टच कर सकते हैं। ये चीज तो पी एस वन वर्जन में भी है, बट लाइट जलाने के बाद सेगा सैटर्न में you can even touch willingly, जो कि पी एस वन वर्जन में ये कट कर दिया गया। यही हमें बॉडीज के लीवर वगैरह कटआउट कर रखे थे, ये सब दिखता है। एंड यहाँ एक फ्रेश कंटेनर भी था जिस पर factory number seven and moon की लोकेशन थी। इस केस के अंदर चेक करने से ये विक्टर की बॉडी थी जिसे भी बायोमोट बना दिया। एंड बायोमोट का मतलब dead but all organ still working, easy शब्दों में ब्रेन डेड। और यहाँ ये कंटेनर्स की लिस्ट को चेक करते जोनाथन देखता है कि ऐसे ही पांच और बायोमोट बॉडीज मून के मेयर इम्ब्रियम लोकेशन पर ट्रांसफर की गई, जो कि मून की प्लेटो क्रेटर पे है। और इसी क्रेटर में टोकुगावा का एक मैसिव प्लांट भी था। एंड जस्ट लाइक that हमें लोरेन द्वारा दिया लास्ट हिंट प्लेटो क्या है उसका भी पता लग गया। It was a location on moon. इस फैसिलिटी में आगे चेक करने पे हमें प्रिजर्व्ड ऑर्गन्स मिलते हैं, जिसमें से एक डेव की किडनी भी थी। ऑल्सो साथ में जुन इशिदा का हार्ट भी था। यहीं अभी तक एड भी हमारे पास पहुंच, एस होजो की बॉडी ही हमारे पास लास्ट एविडेंस बचा है। So both Ed and Jonathan moon पे ये फैक्ट्री नंबर सेवन को चेक करने जाएंगे।
जिसमें केरन वो अपनी बीबीसी क्रेडेंशियल से उनके लिए मून फ़्लाइट बुक कर सकती है, बट एड ये मना कर वो एक मून टूर बुक करके वहाँ तक पहुँचेंगे। एंड एड मेरल को केरन की प्रोटेक्शन के लिए असाइन कर देता है। एंड केरन यहाँ अपने बीबीसी कॉन्टैक्ट से जोनाथन को बियॉन्ड में यहाँ वहाँ देखा गया ये फेक न्यूज़ देकर बीसीपी एंड अथॉरिटीज का टाइम वेस्ट करेगी। And that's act four. Act five is called Lunar. So both Ed and Jonathan astronaut suit में वॉइस चेंजर लगाकर मून पर पहुँच विद टूर ग्रुप दोनों ग्रुप को चकमा देकर यहाँ प्लेटो क्रेटर में फैक्ट्री नंबर सेवन तक पहुँच जाते हैं, जहाँ गेट के बाहर ईएमपीएस तैनात थे, जो अभी वर्किंग नहीं है। और ये गेट भी टोकुगावा नेटवर्क से लिंक्ड था एंड एड यहाँ होजो का आईडी कार्ड बीसीपी से चुरा लाया था एंड यही आईडी से हम ये गेट अनलॉक कर अंदर देखते हैं कि ये जगह बायोमोड्स की फैसिलिटी थी। एंड जो गलती जोनाथन ने ब्लैक पॉपी फार्म पे करी कि कोई वीडियो फुटेज रिकॉर्ड ना करके, वो अब ये नहीं दोहराएगा। सो जोनाथन यहाँ सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा है विद द पोर्टेबल कैमरा। यहीं होजो की बॉडी ढूंढते हमें डेव की बॉडी मिलती है जिसकी किडनी एरिया पर स्टिचेस थे एंड यहीं हमें होजो की बॉडी भी मिल जाती है जिसके बुलेट वुंड्स भी फिक्स कर दिए गए थे। सो यहाँ पता लगता है कि टोकुगावा ने ऐसे ही यहाँ से बॉडी उठाकर जोनाथन को फ्रेम करने के बाद यहाँ वापस प्लेस कर दी। यहीं जोनाथन ऊपर एक स्क्रीन को देखता है जिसमें black market organ trading prices थे, यानी कि टोकुगावा ग्रुप ऑफ कंपनीज यहाँ पूरी दुनिया में ऑर्गन्स की तस्करी करते थे एंड ये लोग बॉडीज को इसलिए प्रिजर्व रख रहे थे ताकि ऑर्गन्स भी साथ में प्रिजर्व्ड रहें। एंड इस केस में नार्क तो बस छोटा इशू था, रियल में टोकुगावा यही ऑर्गन ट्रैफिकिंग को ही हिडन रखना चाहता था। यहीं इस फैसिलिटी में सेल्वाटोरे टोस्कनिनी भी पहुंच, वो यहाँ अपने policenauts फ्रेंड्स को सब कुछ रिवील कर देता है कि टोकुगावा ग्रुप अर्थ पे माफियाज को नार्क प्रोवाइड करते हैं, जिसके बदले माफियाज उन्हें हेल्दी बॉडी सप्लाई करते हैं एंड माफियाज बॉडीज के लिए किसी को भी मार देते हैं विदाउट एनी वेंडेटा और रीजन। एंड यहीं जोनाथन समझ जाता है कि इसलिए अर्थ पर चाइल्ड किडनैपिंग इतनी ज्यादा थी। एड पूछता है कि अगर उनके पास इतनी बड़ी मून फैसिलिटी है तो ये लोग ब्लैक पॉपी को बियॉन्ड में क्यों उगाते हैं, जिसमें सेल्वाटोरे बताता है कि मून पर इतना डेलिकेट प्लांट सही रिजल्ट नहीं देता। एंड सेल्वाटोरे यहाँ टोकुगावा लेड ऑर्गेनाइजेशन को फिलैंथ्रोपिस्ट कहता है that they are doing society a favour as उनके ऑर्गन प्रोडक्ट्स पूरे वर्ल्ड में सबसे बेस्ट प्रिजर्व्ड हैं एंड इसमें अगर वो पैसा बनाते हैं तो क्या दिक्कत है। एंड वो कहता है कि ह्यूमन रेस स्पेस को अडेप्ट करने के लिए नहीं बनी है, स्पेस पूरी डार्क एंड लोनली है। दैट्स वेयर टोकुगावा के drugs helps people. Then there are harmful cosmic rays, weightlessness जो ह्यूमंस की जीन्स को इफेक्ट करती हैं एंड चाहे ह्यूमन बॉडी जितना भी ट्रेन कर ले एक टाइम पर body just gives up and organ starts to fail. That's where Tokugawa की organ smuggling comes to rescue. And Salvatore यहाँ इस फैसिलिटी को ह्यूमंस के स्पेयर पार्ट्स कहता है एंड ये लोग सिर्फ ऑर्गन्स नहीं बेचते बल्कि जिस बंदे की ट्रांसप्लांट की डिमांड है उसकी बॉडी के हिसाब से ऑर्गन को कस्टमाइज करके रेडी टू ट्रांसप्लांट करके भेजते हैं। ऑल्सो यहाँ एक लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी कि अभी तो ह्यूमन रेस सिर्फ मून तक गई तो ये हाल है एंड आगे मार्स एंड इन्फिनिट स्पेस पर ह्यूमन बॉडी का क्या होगा।
Then सेल्वाटोरे आगे बताता है कि अर्थ पे ये लोग ऑर्गन स्टोर इसलिए नहीं करते कि जब उन्हें स्पेस में लाते हैं तो they lose their functions and यहाँ मून से ये लोग अपने लूनर मिनरल सप्लाई के साथ ऑर्गन्स हाइड करके बियॉन्ड या अर्थ में भेजते हैं। ऑल्सो की सभी biomorts except elders and ones with infectious disease उन्हें यही मून फैसिलिटी में लाया जाता है। बट ये लोग एल्डर्स की बॉडीज को भी इसलिए प्रिजर्व रखते हैं फॉर their hormones and उन पे ड्रग टेस्टिंग के लिए। प्लस ये लोग यंग वुमन के यूट्रस या उनकी गर्भाशय को भी बेचते हैं। एंड इन लोगों के प्रोसेस से इन्हें सरोगेट्स मदर्स भी नहीं चाहिए for producing childs. And the reason Hojo की बॉडी यहाँ पर है because होजो का ब्लड टाइप रेयर था, जो कि ये लोग मास प्रोड्यूस करना चाहते थे। एंड ये वर्ल्ड वाइड ऑर्गन शॉर्टेज ये इनके बिजनेस के लिए बेस्ट चीज है, एस इनकी मार्केट्स को कोई टच नहीं कर सकता। एंड सेल्वाटोरे एड को टॉन्ट कर कहता है कि अगर उसे भी ये बिजनेस का पता रहता तो उसकी वाइफ कैथरीन ब्राउन भी बच सकती थी। Then he says कि Sadaoki Tokugawa is a visionary जिसने 30 साल पहले ही ऑर्गन्स की प्रॉब्लम्स को जज कर लिया था। एंड जब ये पांचों एस policenauts बियॉन्ड में आए थे तो तभी से ही टोकुगावा को पता था कि ये लोग बियॉन्ड पर राज कर सकते हैं। लेकिन as Jonathan and Ed morals वाले बंदे थे जो टोकुगावा को ज्वाइन नहीं करते, इसलिए 30 साल पहले टोकुगावा ने ही सेल्वाटोरे को कह जोनाथन को रास्ते से हटा दिया उसका E M P S suit को माल फंक्शन करा के। एंड then gets baker ने ये इंश्योर किया कि जोनाथन का रेस्क्यू ऑपरेशन जितना लेट हो सके उतना डिले करो, बट ये जोनाथन की किस्मत थी कि वो बच गया। एंड इतना सुनने के बाद जोनाथन एंड सेल्वाटोरे की गन फाइट में जोनाथन सेल्वाटोरे को मार देता है, जिससे यहाँ अलर्ट चला जाता है। एंड एम्स भी यहाँ आते ही होंगे, सो दोनों जल्दी यहाँ से निकल। एड प्लान बनाता है कि हम दोनों मून के मास ड्राइवर पेलोड में बैठ बियॉन्ड पहुंचेंगे। एंड ये पेलोड्स मार्क 7 की स्पीड से जाते थे विद 100 जी ग्रेविटी, जिसमें एड हम policenauts हैं with extensive space training and हम ये संभाल लेंगे ये कहता है। बट जोनाथन के हिचकते यही दो एम्स दोनों पर अटैक करते हैं एंड जोनाथन की अपनी पिस्टल से इन्हें हराते। बोथ एड एंड जोनाथन इस पेलोड में बैठ 6 दिन बाद बियॉन्ड पहुंचने में सक्सेसफुल रहे। And this was the end of act 5। Act 6 is called Biomort. दोनों अब एड के घर पहुंचते हैं, जहां आना बताती है कि मार्क इसी सुबह किडनैप हो गया एंड उसे ये नोट मिला जिसमें लिखा है कि कम टू ए एम एम, जहां अभी कोई इवेंट चल रहा था। एड यहाँ अकेला जाना चाहता था, जिसमें केरन कहती है कि they can take help from their BBC cameras जो उन्होंने इवेंट को कवर करने के लिए लगाए। एंड सभी के ए एम एम पहुंचते जोनाथन इन कैमरा से मार्क को ढूंढता है, जहां जोनाथन को रेडवुड फिर अपनी बाइकर ड्रेस में दिखता है। एंड यहाँ मार्क भी एक एस्ट्रोनॉट सूट पहने बंदे के साथ था। एंड एस जोनाथन रेडवुड के ट्रैप में नहीं फंसा तो रेडवुड यहाँ मार्क को मारने लगता है कि एड यहाँ चाहता तो वो रेडवुड को आराम से शूट कर मार सकता था, बट एड अपने गन फोबिया से विपरीत किसी और वजह से ऐसा नहीं करता। एंड एड मार्क के सामने आ खुद इंजर हो जाता है। एंड जोनाथन यहाँ रेडवुड को पकड़ने जाने लगता है कि केरन भी यहाँ अपनी बीमारी से बेहोश होकर गिर जाती है। एंड जोनाथन यहाँ क्रिस को फोन कर बोथ एड एंड केरन को सीक्रेटली बीसीसीएच में दाखिल करवाता है, जहां क्रिस एड का ऑपरेशन करवा उसकी बुलेट्स निकाल लेती है। एंड अब एड खतरे से बाहर था। एंड जोनाथन ने यहाँ क्रिस को उसकी प्रेजेंस को भी सीक्रेट रखने को कहा। Then जोनाथन आना एड की डॉटर को कहता है कि उसकी यानी जोनाथन की वजह से एड की ये हालत हुई, जिसमें आना बताती है कि जोनाथन के आने के बाद ही उसने अपने पापा को इतना हैप्पी देखा after their mother died, so वो जोनाथन को ब्लेम नहीं करती। एंड जोनाथन मैरल को बच्चों का ध्यान रखने को कह वो खुद केरन को चेक करने जाता है। यहाँ केरन को उसका रेगुलर डॉक्टर चेक कर रहा था जिसका नाम डॉक्टर कॉलिंस है। कॉलिंस यहाँ जोनाथन का फेस न्यूज से पहचान लेता है, बट वो सिक्योरिटी को अलर्ट नहीं करता, ये कह के कि वो दोषी एंड इनोसेंट में फर्क ढूंढ सकता है। यही डॉक्टर रिवील करता है कि उसने सारे बियॉन्ड का बोन मैरो बैंक चेक किया, बट केरन का मैच नहीं मिला। बट इस डॉक्टर ने बियॉन्ड का मेडिकल डेटाबेस हैक कर पता लगाया कि बीसीपी चीफ गेट्स बेकर ही पूरे बियॉन्ड में एक इकलौता शख्स है जिसका बोन मैरो केरन के कंपेटेबल था। एंड ये डॉक्टर ने गेट्स को उसका सैंपल डोनेट करने के लिए भी कहा, बट गेट्स ने आउटराइट मना कर दिया। एंड डॉक्टर आगे रिवील करता है कि इन रेयर केस अगर बोथ फादर एंड मदर के H L A type match करते हो तो पेरेंट एंड चाइल्ड में भी आपको सेम एच एल ए टाइप मिलेगा। बट डॉक्टर बताता है कि ये लोग होजो की बॉडी को टच भी नहीं कर सकते, एस होजो टोकुगावा एम्प्लॉय था तो उस कंपनी की परमिशन के बिना ये चीज चेक नहीं कर सकते। एंड सिंस जोनाथन यहाँ है तो डॉक्टर जोनाथन का ब्लड सैंपल भी ले लेता है, जिससे वो H L A platelets extract कर लेंगे एंड इनका कंप्यूटर कंपैटिबिलिटी का रिजल्ट पांच घंटे में बता देगा। ऑल्सो अब की टेक्नोलॉजी से बोन मैरो ऐसे ही ब्लड सैंपल से भी कल्टीवेट हो सकती है। यहीं मैरल भागती हुई जोनाथन के पास आ वो दिखाती है कि मार्क ने यहाँ उसे ए एम एम में किसने पकड़ा था उसकी ड्राइंग बनाई एंड मार्क ये जोनाथन को दिखाना चाहता था। ये ड्राइंग देखते लेफ्ट में ये एलियन टाइप रेडवुड है जिसने बाइकर ड्रेस पहनी है और ये एस्ट्रोनॉट सूट में जो था उसके लिए मार्क ने ये फ्लावर बनाया एंड इसकी शेप से आना बताती है कि ये मार्क का फेवरेट फ्लावर लैवेंडर फ्लावर है। बट उससे पहले मैरल बताती है कि रीजन चीफ ने ए एम एम सेंटर में रेडवुड को शूट नहीं किया बिकॉज चीफ ने जोनाथन को पूरा नहीं बताया कि पांच साल पहले उस दिन क्या हुआ। सो मैरल ने सब रिकॉर्ड्स चेक किए एंड उसे पता लगता है कि मार्क के फादर एक्स ए पी फ्रोजनर था जिसका नाम रिडली रेडवुड था और ये टोनी रेडवुड का ट्विन ब्रदर था। एज इन दोनों के एग्स एक साथ ही फर्टिलाइज्ड हुए जिससे रेडवुड मार्क का चाचा हुआ एंड दोनों सेम से ही दिखते हैं। और अगर ए एम एम में एड रेडवुड को शूट करता तो मार्क ऑलरेडी अपने फादर को मरता देख चुका है वाया एड्स हैंड और वो फिर से वो ट्रामा नहीं झेल पाता। And it was Ed's way of saying sorry to Mark. And यहाँ एड ने गन वुंड से बेहोश होने से पहले वो स्पेस सूट में कौन था ये परख लिया था, बट वो मैरल को नहीं बता पाया, जिससे जोनाथन समझ जाता है कि ये लेवेंडर का क्या मतलब है। एंड जोनाथन कहता है कि it was Chris in that space suit as वो हमेशा लेवेंडर परफ्यूम लगाकर रखती है।
मीन्स क्रिस भी टोकुगावा के साथ मिली हुई थी और यहीं सबको याद आता है कि क्रिस एड के कमरे में अकेली है एंड जोनाथन बाकर एड के कमरे तक पहुंच, जहां as he thought Chris Ed को पॉइजन इंजेक्शन देने वाली थी। एंड क्रिस यहाँ एक विंडो पे अपने आप को कॉर्नर कर, अगर जोनाथन उसके पास आया तो वो यहाँ से जंप कर देगी। एंड क्रिस बताती है कि she had no choice. And यही रिवील होता है कि कुछ एक्ट्स पहले जो वुमन की आवाज में जोनाथन एंड एड को एएमए में बुलाया था वो क्रिस ही थी। एंड क्रिस कहती है कि बियॉन्ड पे सब कुछ टोकुगावा कंट्रोल करता है एंड अगर वो अपना हॉस्पिटल टोकुगावा को बेचने से बचाना चाहती थी तो उसे टोकुगावा की सब बात माननी पड़ी, because उसके पेरेंट्स ने टोकुगावा से हैवी डेट ले रखा था ये हॉस्पिटल बिल्ड करने के लिए। एंड जब क्रिस ने अपने पेरेंट्स से हॉस्पिटल की जिम्मेदारी संभाली, अगर वो हॉस्पिटल को ओपन रखना चाहती थी तो she had to do whatever Tokugawa said. And वो कहती है कि वो टोकुगावा की वैश्या बन चुकी थी, both physically and mentally. Also she did all that for her son. And Chris reveal करती है कि जो फोटो हमने गेम की स्टार्टिंग में उसके ऑफिस में देखी थी वो चाइल्ड उसके फ्रेंड का नहीं बल्कि उसी का था, एज उस समय उसे मनी एंड गवर्नमेंट से हेल्प चाहिए थी। So she became a surrogate mother of a frozener. And Tony Redwood ये क्रिस का बेटा है और रेडवुड को जन्म देते वक्त क्रिस के गर्भाशय में कोई इन्फेक्शन हो गई जिससे वो अब दोबारा कंसीव नहीं कर सकती थी। So Redwood was her everything. लेकिन एज टोनी एक फ्रोजनर है तो उसकी गार्डियनशिप गवर्नमेंट की होती है, बट क्रिस के टोकुगावा के साथ रहने से वो अपने बेटे से भी मिल सकती थी। जोनाथन क्रिस को समझाता है कि अभी भी देर नहीं हुई एंड वो गेट्स एंड टोकुगावा के खिलाफ उसकी विटनेस बन जाए, अदरवाइज क्रिस सिर्फ एक Biomort बनकर रह जाएगी। एंड जोनाथन क्रिस को उसकी साइड आने में मना लेता है कि विंडो के बाहर क्रिस का ही बेटा रेडवुड अपने मास्टर्स के कहने पे क्रिस को भी मार देता है। एंड वो जोनाथन को चैलेंज करता है कि अगर वो उसे मारना चाहता है तो टोकुगावा बिल्डिंग पे वो एंड गेट्स बैकर उसका वेट कर रहे होंगे, जो कि एक ट्रैप था। Act seven is called duel. Meryl Jonathan को बताती है कि सारी एपी पुलिस टोकुगावा बिल्डिंग पे तैनात है एंड मैरल जोनाथन को बियॉन्ड से भागने को कहती है, बट जोनाथन एड की तरफ देख वो हमेशा के लिए नहीं भाग सकता एंड उसका लोरेन से किया प्रॉमिस पूरा करने के लिए जोनाथन टोकुगावा बिल्डिंग पे जाएगा, as he was the original policenaut and वो टोकुगावा एंड गेट्स को ये कॉलोनी को बर्बाद नहीं करने देगा। Also he needs Gates bone marrow to fix Karen as well. So Jonathan अपना सिगरेट्स का पैक मैरल को संभालने के लिए दे, वो उसे एड एंड केरन का भी ध्यान रखने को कहता है। एंड इसी के साथ जोनाथन अपनी मैगजीन को लोड करते टोकुगावा एंड गेट्स की हर हरकत का बदला लेगा यह पक्का करता है। एंड गेम के फिनाले में जोनाथन टोकुगावा बिल्डिंग में पहुंच, यहाँ एपी पुलिस उसी का इंतजार कर रहे थे एंड जोनाथन सिर्फ अपनी गन से सारी एपी पुलिस को हरा देता है। देन वो एलिवेटर से ऊपर जाते रेडवुड अपने गोडार्ड में जोनाथन पे अटैक करता है और वो एलिवेटर को यूजलेस बना देता है, बट जोनाथन अपनी पिस्टल से रेडवुड के एम्प्स को यूजलेस करते रेडवुड फिर ब्लीड कर यहाँ अपर फ्लोर पर भागता है, जहाँ जोनाथन उसे चेस कर रेडवुड पूछता है कि एड कैसा है। एंड रेडवुड को पता था कि एड ने उसके भाई रिडली की वजह से उसे एएमएम में शूट नहीं किया, बट रेडवुड कहता है कि उसे उसके भाई या दुनिया में किसी की भी परवाह नहीं, अगर वो कुछ भी करता है तो वो खुद के लिए होता है। एंड यहाँ रेडवुड जोनाथन से अपनी जेलसी एडमिट करता है। एज जोनाथन के साथ हर एक बैटल रेडवुड हारा, सो रेडवुड जोनाथन से नफरत करता है। बट ये फाइट में भी जोनाथन रेडवुड को सिवियर इंजर कर देता है एंड जोनाथन के फाइनली रेडवुड को कॉर्नर करते रेडवुड अभी भी कहता है कि no one can beat him and no one can kill him and वो एडमिट करता है कि होजोस वाइफ, डेव, विक्टर ये सबको उसी ने मारा। Then out of sympathy Jonathan को लगता था कि रेडवुड को क्रिस उसकी मदर थी ये नहीं पता होगा, लेकिन रेडवुड ये जानता था, still he killed her. And यहीं रेडवुड अपनी डिफीट एक्सेप्ट कर वो किसी के हाथों से नहीं मरेगा ये कहकर वो थर्टीएथ फ्लोर से खुद ही जंप कर देता है लाइक अ मेनियक।
俺を殺すことはできないのさ、ジョナサン・イングラム。
यहीं जोनाथन टॉप फ्लोर पे पहुंच, यहाँ ग्रेविटी ऑफ थी एंड गेट्स बेकर यहाँ मिलिट्री ग्रेड ईएमपीएस को पायलट कर रहा था। गेट्स यहाँ जोनाथन को उसे शूट करने में टॉन्ट करता है एंड जोनाथन के अपनी पिस्टल को फायर करते ही जीरो ग्रेविटी से जोनाथन एक पाइप पर क्रैश हो जाता है, जिसमें गेट्स बताता है कि इस ग्रेविटी में रिकॉल गन नहीं चलती एंड वो अपनी स्पेस गन से जोनाथन के नॉन ऑर्गन्स वाली जगह पर फायर कर उसे इंजर कर देता है। यहीं गेट्स अपना मोनोलॉग देता है about their illegal organ selling system and वो कहता है कि भगवान ने हमारी बॉडी स्पेस के लिए नहीं बनाई and space is unbelievably brutal और इसके इफेक्ट्स हमारी जीन तक होते हैं। और यहीं बियॉन्ड पे ही number of childs being born with birth defects are very high due to radiation from solar, wind, cosmic rays. And space सिर्फ ह्यूमन बॉडीज को ही अटैक नहीं करती बट हमारे मेंटल बैलेंस को भी बिगाड़ देती है। एंड अब सिर्फ policenauts या एस्ट्रोनॉट ही स्पेस में नहीं बल्कि एक कॉमन अर्थ सिटीजन भी स्पेस में आने का सपना देखता है। एंड द आइडिया कि हम एज स्पीशीज स्पेस इन्वायरमेंट को अडेप्ट कर पाएंगे ये बस एक सपना ही है। Hence drugs and spare organs beyond के लिए नेसेसरी है एंड इसलिए गेट्स ने टोकुगावा को ज्वाइन किया एंड पिछले 30 सालों से फाइनली उन्होंने ड्रग्स एंड ऑर्गन्स के लिए एक परफेक्ट सिस्टम बना लिया। एंड ही सेज आगे तो ह्यूमैनिटी और harsher space environment and situation face करेगी, तब भी वर्ल्ड यही कंक्लूजन पर आएंगे कि drugs and organs are essential for a space colony. Jonathan Gates को रियलिटी चेक देता है कि वो खुद को भगवान समझ रहा है एंड असल में वो टोकुगावा का कुत्ता है। एंड गेट्स यहाँ बिल्कुल सेम डायलॉग बोलता है लाइक माइक अर्मनट्रॉट कि they had a system, everything was perfect until Kenzo Hojo ने इन लोगों को डबल क्रॉस किया।
We had a good thing, you
सो होजो यहाँ टोकुगावा की ड्रग साइंटिस्ट जॉब छोड़ना चाहता था, जिससे टोकुगावा ने होजो को मनाने के लिए उसे भी ऑर्गन ट्रेडिंग के बारे में बता दिया। एस टोकुगावा ने होजो को समझाया कि अगर वो उसका साथ देता है तो उसकी डॉटर का भी इलाज किया जा सकता है, लेकिन होजो ने डरकर सब कुछ चौपट कर दिया। एंड किस्मत से होजो जोनाथन की एक्स वाइफ से मैरिड था, hence Jonathan got involved in all of this. यही गेट्स फाइनली जोनाथन की ऑर्गन्स की परवाह किए बिना उसे मारने लगता है कि जोनाथन यहाँ हंसते गेट्स को बताता है कि वो सब कुछ लाइव टेलीकास्ट कर रहा था ऑन बीबीसी नेटवर्क।
ऐसे वक्त पर सौदेबाजी नहीं करते शिंदे, जब लाइव टेलीकास्ट हो रहा हो।
और सभी बियॉन्ड वासी गेट्स का ये मोनोलॉग सुन रहे थे। एंड गेट्स गुस्से में जोनाथन को मारने लगता है कि एड अपना गन फोबिया पार कर वो गेट्स को हेडशॉट से मार देता है। And as Jonathan already injured Ed को लिफ्ट से नीचे लाता है तो एड कहता है कि वो उसे केरन के बारे में कुछ बताना चाहता है कि यहीं सादाओकी टोकुगावा अपनी प्राइवेट एपी सिक्योरिटी के साथ जोनाथन एंड एड को घेर लेता है एंड बताता है कि उसने ब्रॉडकास्ट रुकवा दिया। एंड यहीं वो दोनों को मरवाने लगता है कि मैरल पीसीपी पुलिस के साथ सादाओकी को घेर लेते हैं एंड इवन सादाओकी की सिक्योरिटी भी अपने वेपन्स गिरा देती है एस वो भी अब टोकुगावा के लिए काम नहीं करेंगे। एंड गेट्स बेकर के बयान के आधार पे सादाओकी टोकुगावा को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब लास्ट में Epilogue का नाम है नॉट्स। टोकुगावा के पकड़े जाने के कुछ दिन बाद टोकुगावा पे drug trafficking, organ trafficking and murder के चार्जेस लगते हैं। एंड ये इवेंट से फ्यूचर स्पेस डेवलपमेंट प्रोग्राम्स में सिग्निफिकेंट इश्यूज रेज किए जाएंगे। यहीं एड जोनाथन को स्पेस स्टेशन पर छोड़ने आता है, जो यहाँ किरण द्वारा दिया एक लेटर देता है एंड इसे फ्लाइट में खोलने को कहता है। एंड जोनाथन के पास भी एड के लिए कुछ था जो कि मार्क की ड्राइंग थी। एंड मार्क फाइनली एड को अपने फादर की तरह एक्सेप्ट करता है एंड एड रोते जोनाथन को गले लगाता है। एंड एड फिर से जोनाथन को यहीं बियॉन्ड में रुकने को कहता है, बट जोनाथन कहता है कि वो यहाँ बियॉन्ड के लिए नहीं बना। एंड जोनाथन के जाते एड कहता है कि दोनों एक कमाल टीम है। एंड जोनाथन रिटर्न में एड को एक बहुत अच्छा फ्रेंड कहता है। यहीं मैरल जोनाथन द्वारा दी उसकी सिगरेट्स ये बॉक्स उसको वापस करती है। एंड जोनाथन देखता है कि मैरल ने यहाँ डेव के गोगल्स पहन रखे थे उसकी याद में। यहीं अब अर्थ पर वापस आते जोनाथन देखता है कि केरन अब ठीक हो चुकी है, बट उसके बाल झड़ चुके थे। एंड एड द्वारा दिया केरन का लेटर इसे ओपन करने पे पता लगता है कि केरन असल में जोनाथन की बेटी थी, ना कि होजो की। एस जोनाथन के एचएलए सैंपल से केरन पूरी तरह से ठीक हो पाई एंड डॉक्टर कॉलिंस ने ये सैंपल जोनाथन का है ये सब केरन को बताया। यहीं केरन ने उसकी मदर द्वारा उसके फादर को गिफ्ट करी ये वॉच इसे ठीक करवाकर वो अपने पापा को वापस देती है और साथ में लोरेन एंड जोनाथन की फोटो भी। और पोस्ट क्रेडिट डायलॉग में कोजिमा सर हमें कहते हैं कि अर्थ हमेशा ह्यूमैनिटी का पार्ट रहेगी, चाहे हम स्पेस में जितना भी दूर चले जाएं। एंड यहीं इस गेम का एंड था। So now let's evaluate this game based on when it was created. So even though ये game PS1 and Sega Saturn पर अवेलेबल है, लेकिन ये गेम इन हार्डवेयर के लिए नहीं बनाई गई थी। It was created for PC 98, a Japan only computer. And उस टाइम पे यानी 1994 में policenauts जैसी कोई भी साईफाई गेम नहीं थी। एंड जिस हार्डवेयर पर कोजिमा की टीम ने ये गेम बनाई एंड जितना भी गेमिंग एंड सिनेमैटिक स्टफ वो इस गेम में डाल पाए, it was very impressive for the time. And policenaut को PS1 में पोर्ट करते वक्त ही कोजिमा को प्ले स्टेशन कितना अच्छा हार्डवेयर है ये पता चला। एंड ही प्रॉमिस्ड हिमसेल्फ कि वो इस हार्डवेयर के लिए एक थ्री डी गेम बनाएंगे, जो कि 1998 में मेटल गियर सॉलिड थी। And that game was the best game of 1998 and the best game on the PlayStation 1। So now क्या policenauts metal gear universe में कैनन है? सो ये policenauts metal gear के यूनिवर्स में एक मूवी है। सो जो आपने ये पूरी गेम खेली या सुनी, ये एक मूवी थी इन मेटल गियर यूनिवर्स। तब भी मेटल गियर में policenauts को लेकर बहुत सारे ईस्टर एग्स हैं जो कि शायद मैं अपनी शॉर्ट्स में डिस्कस करूं। सो, ये सब फैक्टर्स बताने के बाद आपको ये गेम कैसी लगी आपके टाइम के हिसाब से, 1994 के हिसाब से, लेट मी नो। एंड इसी के साथ मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then, see up.